Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Unrivaled medicine god chapter 631 से 640। जिस औषधीय गोली को मिहिर परिष्कृत करना चाहता था उसका नाम स्कंद एंशिएंट स्पिरिट डेमोनिक पिल था, जो टियर पांच निम्न श्रेणी की राक्षसी गोली थी। बिना किसी संदेह के इस तरह की औषधीय गोली जिसे मिहिर परिष्कृत करना चाहता था उसे काफी कीमत खर्च करनी पड़ी। टियर पांच औषधीय गोलियों की शोधन कठिनाई उनके द्वारा अतीत में परिष्कृत की गई औषधीय गोलियों से बिल्कुल अलग स्तर पर थी। इसके अलावा मिहिर की गोली के फार्मूले किसको परिष्कृत करना आसान था। दरअसल मिहिर का यूशिन से कोई संबंध नहीं था, लेकिन मिहिर ने अंतःस्कंध प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली को परिष्कृत करने में उसकी मदद करने का फैसला किया। जैसा कि यू हुआन ने कहा, यह जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीला वास्तव में अच्छे स्वभाव का था। यदि यह कोई अन्य राक्षस जाति होती तो संभवतः उसके लिए ऐसी कठिन परीक्षा से गुजरना इतना आसान नहीं होता। इसके अलावा मिहिर को इस ईश्वर निषिद्ध दानव क्षेत्र में जीवित रहने के लिए उसे एक गुट से जुड़ना पड़ा, अन्यथा अपनी मानव जाति की पहचान के साथ वह वास्तव में सड़कों पर दौड़ने वाला चूहा बन जाएगा जिसे मारने के लिए हर कोई चिल्लाता है। यह भी अनिश्चित था कि इस ईश्वर निषिद्ध दानव क्षेत्र का अस्तित्व किस प्रकार का था। यहाँ वास्तव में टियर छह पावर हाउस थे। इसके अलावा वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए टियर छह विशेषज्ञ केवल एक या दो की तरह सरल नहीं होने के लिए बाध्य थे। कई विचारों के साथ मिहिर ने फिर भी स्कंद प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली को परिष्कृत करने का निर्णय लिया। बेशक इसमें अभी भी यूशु उस मासूम छोटी लड़की का योगदान था। मिहिर के एकांतवास में चले जाने के बाद उन्होंने टियर चार कल्टीवेशन औषधीय गोलियों हेवनली सी एसेंस इंक्रीजिंग पिल को परिष्कृत किया। रास्ते में मिहिर ने वास्तव में काफी मात्रा में टियर चार स्पिरिट दवाएं जमा कर ली। उपलब्ध संसाधनों पर भरोसा करते हुए कुछ हेवनली सी एसेंस बढ़ाने वाली गोलियों को परिष्कृत करना पर्याप्त से अधिक था। मिहिर ने इस दस दिन के समय का उपयोग द्वितीय स्तर के सोल सागर पर प्रभाव डालने के लिए करने की योजना बनाई। हालांकि उनकी सार ऊर्जा अभी सामान्य मार्शल कलाकारों की तुलना में बहुत अधिक मोटी थी, टियर पांच औषधीय गोलियों को परिष्कृत करने की इच्छा के लिए यह अभी भी कुछ हद तक अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए संघर्ष कर रहा था। थोड़ा सा बढ़ पाना थोड़ा था। दस दिनों के बाद heavenly sea essence increasing pills की सहायता से मिहिर एक ही झटके में दूसरे स्तर के सोलसी में पहुंच गया। ठीक उसी समय मिहिर को जो स्पिरिट दवा सूची चाहिए थी वह भी आ गई थी। इसे यू हुआन द्वारा व्यक्तिगत रूप से वितरित किया गया था। ये सभी टियर पांच स्पिरिट दवाएं हैं। आप औषधीय गोलियों को परिष्कृत कर सकते हैं, यू हुआन ने संदेहपूर्वक कहा। यदि आपको मुझ पर विश्वास नहीं है तो आप उन्हें ले जा सकते हैं। क्या आपको लगता है कि मैं आप सभी के लिए औषधीय गोलियां परिष्कृत करना चाहता हूं? मिहिर ने निःसंकोच उत्तर दिया। जब यू हुआन ने यह सुना तो वह अपना गला रुंधने से नहीं रोक सकी। जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले के पुराने पूर्वज के रूप में इससे पहले किसी ने उससे इस तरह बात करने की हिम्मत कब की थी? फिर भी उसके सामने इस लड़के का स्वभाव असामान्य रूप से खराब था। जैसा कि किस्मत में था, उसे अभी भी उसकी मदद की जरूरत थी और वह उसका कुछ नहीं कर सकती थी। यू हुआन के दिल की निराशा की केवल कल्पना ही की जा सकती है। तो ठीक है।
इस मामले में मुझे तुम्हें परेशान करना पड़ेगा। यदि आप वास्तव में जिनैर का इलाज कर सकते हैं तो आप हमारे जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले के सम्मानित अतिथि होंगे। आपका जो भी अनुरोध हो, बस बता दें। यू हुआन ने समझौता किया। मिहिर ने हाथ हिलाते हुए कहा, मेरी कोई और फरमाइश नहीं है। बस आप मुझे बाकी ज़िंदगी के लिए कालकोठरी में कैद न करें, ऐसा ही होगा। यू हुआन फिर से शर्मिंदा हुआ। उसे पता चला कि उसे हमेशा मिहिर के सामने कोई फ़ायदा नहीं मिल सकता, इसलिए वह केवल वहाँ से जा सकती थी। मिहिर ने स्पिरिट औषधियाँ रखी और पुनः बंदयकांत में प्रवेश कर गया। मिहिर ने चौकोर कड़ाही निकाली, सब कुछ तैयार किया और स्कंद प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली को परिष्कृत करने की तैयारी शुरू कर दी। लेकिन इससे पहले मिहिर ने जियोरुयान और रेन डोंग को बाहर कर दिया। अपने शिष्यों के प्रति मिहिर कभी भी संग्रह नहीं करते थे। गोलियों के शोधन के प्रति उनका जो गंभीर रवैया था, उसे अनुभव करने की ज़रूरत थी। यह उनके विकास के लिए फ़ायदेमंद था। मैं टियर पाँच औषधीय गोलियों, स्कंद प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली को परिष्कृत करने जा रहा हूँ। आप लोग ध्यान से देखिए, मिहिर ने लापरवाही से कहा। जियोरुयान और रेन डोंग ने एक दूसरे पर नज़र डाली और अंदर तक चौंक गए। क्या उनका स्वामी बहुत राक्षसी नहीं था? अभी प्रारंभिक चरण कीमिया किंग दायरे और वह एक टियर पाँच औषधीय गोली को परिष्कृत करने जा रहा था। मिहिर ने ज़्यादा कुछ नहीं बताया और सीधे गोली को परिष्कृत करना शुरू कर दिया। जियोरुयान और रेन डोंग ने देर करने की हिम्मत नहीं की, बिना अपनी निगाहें हिलाए मिहिर को घूरते रहे। चार प्रतीक आत्मा एकत्रित करने की कला, सक्रिय करें, मिहिर ने एक गहरी सांस ली और हल्के से चिल्लाया। मिहिर अचानक भड़क उठे और लंबी अनुपस्थिति के बाद फिर से देखे गए इस कीमिया कौशल का प्रदर्शन किया। मिहिर के लिए इस चार प्रतीकों वाली आत्मा को इकट्ठा करने की कला को बहुत गहन कीमिया कौशल नहीं माना जाता था। लेकिन वर्तमान में उसके लिए तनाव अभी भी काफ़ी बड़ा था। यदि मिहिर ड्रैगन के रक्त को परिष्कृत नहीं करता और उसके भौतिक शरीर की रक्त जीवन शक्ति प्रचंड नहीं होती तो वह शायद वहाँ टिक भी नहीं पाता। फिर भी मिहिर ने इसे जरा भी ठुकराने की हिम्मत नहीं की। अपने वर्तमान खेती क्षेत्र के साथ टियर पाँच औषधीय गोलियों को परिष्कृत करते हुए उसे सभी पड़ावों को पार करना होगा। जब मिहिर समुद्री परिवर्तन क्षेत्र में था तो यह वास्तव में बहुत अजीब था, क्योंकि उसके पास टियर चार औषधीय गोलियों को परिष्कृत करने के लिए क्षेत्र को पार करने का कोई रास्ता नहीं था। क्योंकि समुद्री परिवर्तन क्षेत्र को तोड़ने के बाद आत्मिक बल में अधिक वृद्धि नहीं हुई। टियर चार औषधीय गोलियों को परिष्कृत करना वास्तव में शोधन के लिए दो प्रमुख खेती क्षेत्रों को पार करने के बराबर था। यह बिल्कुल असंभव था। लेकिन उसके साधना क्षेत्र को आत्मा सागर क्षेत्र में तोड़ने और आत्मा क्लेश को पार करने के मद्देनजर उसकी दिव्य आत्मा ने पहले से ही एक गुणात्मक छलांग लगाई थी। भले ही मिहिर की वर्तमान आत्मिक शक्ति केवल चरम प्रारंभिक चरण कीमिया किंग क्षेत्र थी, यह सामान्य लोगों की तुलना में बहुत अधिक मोटी थी। अपने अप्रत्याशित कीमिया कौशल को जोड़कर क्या यह संभव हो सकता है कि सड़े हुए को किसी जादुई चीज़ में बदल दिया जाए, एक टियर पाँच औषधीय गोली को परिष्कृत किया जाए? दो शिष्यों की आश्चर्यचकित निगाहों के नीचे मूल रूप से असंबद्ध औषधीय भ्रूण धीरे धीरे संघनित और निर्मित हुआ। मास्टर, यह तो बस भगवान जैसी कीमिया कौशल है।
जब मैं पहले जियो परिवार में था तो मैं हमेशा सोचता था कि मैं पहले से ही बहुत अविश्वसनीय था। केवल अब मुझे पता चला है कि मैंने मूल बातें भी नहीं सीखी हैं। जियो रुयान ने मिहिर को बीच में रोकने की हिम्मत नहीं की और अपनी आवाज़ रेन डोंग तक पहुँचा दी। रेन डोंग ने सिर हिलाया और कहा, बस कला का एक अद्भुत काम। मेरे पास वास्तव में कल्पना करने का कोई तरीका नहीं है कि कीमिया कौशल को वास्तव में इस तरह के दायरे में प्रशिक्षित किया जा सकता है। मुझे लगता है कि अपनी प्राकृतिक संपदा के साथ अगले एक हज़ार वर्षों तक खेती करते रहने पर भी मैं मास्टर स्तर तक नहीं पहुँच पाऊँगा। दरअसल हमें अपनी क्षमताओं को कमतर आंकने की भी ज़रूरत नहीं है। मास्टर की कीमिया कौशल के साथ उनका स्वेच्छा से हमें अपने आप में शामिल करना पहले से ही कई समस्याओं का संकेत देता है। शायद हम अपने पूरे जीवन में उसके दायरे तक नहीं पहुँच पाएँगे। लेकिन अन्य कीमियागरों की तुलना में हम पहले से ही बहुत मज़बूत हैं, जो रुयान ने कहा। एन, यह सच है। मास्टर के बाद की इस अवधि में मेरी कीमिया कौशल पहले से ही आश्चर्यजनक प्रगति के साथ आगे बढ़ी। मुझे यह भी महसूस हो रहा है कि अब क्वासिटियर चार औषधीय गोलियों को परिष्कृत करते समय मैं दादाजी से भी बदतर नहीं होऊँगा। रेन जिंगचुन ने युवावस्था से ही गोलियों को परिष्कृत करने के लिए रेन जिंगचुन का अनुसरण किया था और उन्हें रेन जिंगचुन के मानकों की स्पष्ट समझ थी। वह अभी से ही पौराणिक क्षेत्र में टियर दो कीमिया कौशल विकसित कर सकता है। उनकी नींद कौशल न जाने पहले से कितनी गुना अधिक मज़बूत थी। मात्रात्मक परिवर्तन से गुणात्मक परिवर्तन। रेन डोंग के वर्तमान कीमिया कौशल की तुलना पहले से ही नहीं की जा सकती है। हालाँकि वह अभी भी एक उच्च श्रेणी का अर्धकीमिया राजा था, वह पहले से ही पहले से बिल्कुल अलग स्तर पर था। वह जियो रुयान ने अचानक कुछ देखा और सदमे में लगभग चिल्लाया। सौभाग्य से रेन डोंग ने तेज़ी से प्रतिक्रिया की और जल्दी से अपना मुँह ढकने के लिए अपने हाथ का इस्तेमाल किया। वरिष्ठ प्रशिक्षु बहन, क्या आप मरना चाहती हैं? मास्टर की गोली शोधन सबसे महत्वपूर्ण समय पर पहुँच गई। तुम इस तरह चिल्ला रही हो, वह तुम्हें मार डालेगा। अपनी आवाज़ प्रसारित करते समय रेन डोंग का माथा ठंडे पसीने से ढका हुआ था। दरअसल उसके दिल का सदमा जियो रुयान से जरा भी कम नहीं था। बात बस इतनी थी कि वह जियो रुयान की तरह उछलकूद कर घबरा नहीं गया। केवल तभी जब जियो रुयान ने रेन डोंग की ओर देखा और अपना सिर हिलाकर संकेत दिया कि उसे यह मिल गया है, तभी रेन डोंग ने अपना हाथ ढीला किया। वो थे चार प्रतीक प्रेत। मास्टर, जब वह गोलियों को परिष्कृत कर रहा था तो उसने वास्तव में चार प्रतीक फैंटम निकाले थे। जियो रुयान ने इस पर विश्वास करने की हिम्मत न करते हुए कहा। इस समय स्क्वायर कॉल्ड्रॉन के चार बियरिंगों पर चार धुंधले प्रेत वर्तमान में धीरे धीरे बन रहे थे। ये चार प्रेत कोई और नहीं बल्कि azure dragon, white tiger, vermilion bird और जुआन वू चार दिव्य जानवर थे। और उनमें से एज्योर ड्रैगन फैंटम सबसे अलग था। चार प्रतीक स्वर्ग और पृथ्वी की आत्माएँ थे। औषधीय गोलियों को परिष्कृत करते समय मिहिर चार प्रतीक प्रेत को संक्षिप्त करने में सक्षम होने से संकेत मिलता है कि उसने स्वर्ग और पृथ्वी के साथ किसी प्रकार की प्रतिध्वनि उत्पन्न की है। जियो रुयान और रेन डोंग दोनों नौसिखिए नहीं थे। वे स्वाभाविक रूप से जानते थे कि फैंटम द्वारा दर्शाए गए चार प्रतीकों का स्तर कितना गहरा है।
हालाँकि four symbols spirit gathering art का नामकरण फोर सिंबल्स था, लेकिन बमुश्किल ही ऐसे लोग थे जो चार सिंबल्स फैंटम को एकजुट कर सकते थे, पूरे दिव्य क्षेत्र में भी पाए जा सकते थे। ठीक इसी समय मिहिर ने अचानक गहरा जल ध्वज निकाला। गहन आत्मा नौ एपर्चर गठन रूप। मिहिर के हाथ इस समय बुनकरों जैसे थे। उस प्रकार की उत्कृष्टता चरम सीमा तक शानदार थी। इसके बारे में सोचने की कोशिश करें, इतनी छोटी औषधीय गोली में एक सरणी गठन का वर्णन करने के लिए कितने फुर्तीले हाथों की आवश्यकता थी। जोरुयान और रेन डोंग पहले से ही देखकर मंत्रमुग्ध थे। इस बार मिहिर के गोली शोधन ने कीमिया पथ के प्रति उनकी समझ को एक बार फिर ताज़ा कर दिया। उन दोनों को वर्तमान में यह महसूस हुआ, पता चला कि औषधीय गोलियों को इस तरह परिष्कृत किया जा सकता है। चार प्रतीक सघन औषधीय गोली रूप। मेरे लिए संघनित करें। मिहिर ने हल्की सी चीख निकाली। चार प्रतीक प्रेत ने हल्की चीखों की एक श्रृंखला उत्सर्जित की और स्कंद प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली में डूब गए। आखिरकार धूल जम गई। अतीत में औषधीय गोलियों को परिष्कृत करने के लिए सीमाओं को पार करने के समान मिहिर पहले ही थक चुका था जब तक कि वह इस समय इसे और नहीं ले सकता था। उसने जल्दी जल्दी तैयार औषधीय गोलियाँ खा लीं और अपनी साँसें ठीक करने लगा। जोरुयान और रेन डोंग वे दोनों अभी भी वहीं खड़े थे और कुछ देर तक होश में नहीं आए। मिहिर द्वारा उनके लिए लाई गई गोली को गाढ़ा करने के दृश्य का प्रभाव सचमुच बहुत बढ़िया था। जोरुयान और रेन डोंग दो लोगों की पहचान के साथ उन्होंने स्वाभाविक रूप से पहले कीमिया सॉवरेन विशेषज्ञों को गोलियों को परिष्कृत करते देखा था। विशेषकर रेन डोंग। उन्होंने युवावस्था से ही रेन जिंगचुन का साथ दिया। वह चरम कीमिया संप्रभु विशेषज्ञ था। लेकिन उन्होंने किसी गोली शोधन से पहले कभी नहीं देखा था कि हंगामा इतना बड़ा होगा। चार प्रतीकों प्रेत को औषधीय गोलियों में एकीकृत करना। इसका क्या मतलब था? इसका मतलब यह था कि इस औषधीय गोली को स्वर्गीय दाव की मान्यता प्राप्त है। यह मेहर और स्वर्ग तथा पृथ्वी के बीच एक प्रकार की प्रतिध्वनि का प्रतिनिधित्व करता था। इस जैसी औषधीय गोली किस ग्रेड तक पहुंचेगी? जाना। जाओ और देखो। जोरुयान ने अपनी लार निगल ली और रेन डोंग से पूछा। रेन डोंग के चेहरे पर लालसा की अभिव्यक्ति थी और उसने गहराई से अपना सिर हिलाया। दोनों लोगों ने साहस जुटाया और चौकोर कड़ाही के पास आए, बड़ी चतुराई से कड़ाही को खोला और गोली निकाल ली। जब उन्होंने जेड ट्रे में उस चमकदार और क्रिस्टल स्पष्ट बिना किसी अशुद्धता वाली औषधीय गोली को देखा तो उन्होंने अनजाने में एक बार फिर गहरी सांस ली। उत्कृष्ट श्रेणी। उत्कृष्ट श्रेणी फिर से। अल्केमी किंग दायरे के एक कीमियागर ने वास्तव में टियर पाँच ट्रांसेंडेंट ग्रेड औषधीय गोलियों को परिष्कृत किया। यह बस एक ऐसी उपलब्धि थी जो प्राचीन और आधुनिक समय से भी आगे निकल गई। दोनों व्यक्ति उस औषधीय गोली को घेरकर इस प्रकार गोल गोल घूम रहे थे, मानो कोई कलाकृति देख रहे हों। उनके मुँह से बीच बीच में जीभ चटकाने की आवाजें और प्रशंसा भरी आहें निकलती रहती थीं। इस बार का शोधन कोई प्रेरणा। दोनों लोग अभी औषधीय गोली का विच्छेदन करना चाह रहे थे, तभी अचानक मिहिर की आवाज उनके कानों के पास पड़ी। मिहिर न जाने कब से अपनी साँसें ठीक कर चुका था और उनके पीछे खड़ा था। रेन डोंग चौंक गया और उसने जल्दी से अपना शरीर सीधा किया। उसने अपना सिर हिलाया, इसके बारे में सोचा और फिर अपना सिर हिलाया। मास्टर, ऐसा लग रहा था कि मुझे कुछ कुछ समझ में आ गया है, लेकिन यह ऐसा है जैसे मुझे कुछ भी समझ नहीं आया। पानी में चंद्रमा के प्रतिबिंब की तरह रेन डोंग ने ईमानदारी से कहा। मिहिर ने मुस्कुराते हुए जियो रुयान की ओर देखा और कहा, आप भी। जियो रुयान का चेहरा लाल हो गया और उसने सिर हिलाया।
इसे कहने का यह तरीका बेतुका लगता है, चाहे कोई इसे कैसे भी सुने। समझ में नहीं आया मतलब समझ में नहीं आया के लिए बहाना। लेकिन मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, कीमिया पथ के प्रति आपकी समझ अभी भी बहुत उथली है। कीमिया दाव एक महान दाव है। जब इसे अत्यधिक ऊंचे दायरे में विकसित किया जाता है तो यह देवताओं तक भी पहुंच सकता है। यह सिर्फ इतना है कि कीमिया पथ अत्यधिक कठिन और जटिल है। खर्च किया गया समय और ऊर्जा मार्शल पथ से कुछ गुना, यहां तक कि दर्जनों गुना अधिक है। इसलिए ऐसे बहुत ही कम लोग होते हैं जो शिखर तक चल पाते हैं। कीमिया पथ और मार्शल पथ समान हैं, उन दोनों में स्वर्ग और पृथ्वी की कहावत समाहित है। आप लोग जिन कीमिया कौशलों का अभ्यास करते हैं वे सभी पूर्वजों के ज्ञान का क्रिस्टलीकरण हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कीमिया कौशल कितना निम्न स्तर का है, उनमें कुछ चीजों का वर्णन करना कठिन है। यही कारण है कि मैंने आपको बुनियादी बातों से शुरुआत करने को कहा। असंख्य महान दाव सभी एक ही लक्ष्य की ओर ले जाते हैं। समझना। मिहिर ने बात खत्म की। दोनों लोगों ने चिंतनशील रूप प्रकट किया। मिहिर ने जिन चीजों के बारे में बात की वे पहले से ही कीमिया दाव के मूल के संपर्क में थीं। मिहिर का अनुसरण करने के बाद से वे दोनों हमेशा से ही मूलभूत कीमिया कौशल को निखारने में लगे रहे और उन्होंने किसी भी गहन कीमिया कौशल का गहनता से अध्ययन नहीं किया। पहले वे कैसे जानते थे, लेकिन क्यों नहीं जानते थे? आज मिहिर के छोटे से संकेत के माध्यम से उन्होंने अंतः प्रकाश देखा। ऐसा लग रहा था जैसे रेन डोंग को कुछ समझ आ गया हो और उसने उत्साह से कहा, कोई आश्चर्य नहीं, कोई आश्चर्य नहीं कि जब मैं अब उच्च श्रेणी की क्वासीटियर चार औषधीय गोलियों को परिष्कृत कर रहा हूं तो मैं और अधिक कुशल होता जा रहा हूं। पता चला कि यही कारण है। मास्टर, मैं समझ गया। जोरुयान में भी उत्साह का भाव था और उसने कहा, आ, तो यह ऐसा ही है। मास्टर, मैं समझ गया। जब यू हुआन को स्कंद प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली मिली तो उसका मुंह कुछ देर के लिए बंद नहीं हो सका। उसके जबड़े लगभग जमीन पर गिर जाते हैं। भले ही उसने मेहर के लिए ये स्पिरिट दवाएं तैयार की, लेकिन उसे वास्तव में इस बात पर भरोसा नहीं था कि वह इसे परिष्कृत कर पाएगा। अन्य बातों को नजरअंदाज करते हुए केवल मिहिर इस संबंध में यूशिन को वापस जीवन में लाएगा, वह वास्तव में मिहिर के साथ कुछ नहीं करेगी। लेकिन जब उसने अपने हाथों में इस उत्कृष्ट श्रेणी की औषधीय गोली देखी तो मिहिर के बारे में उसकी राय पहले से ही पूरी तरह से विकृत हो गई थी। यह एक उत्कृष्ट श्रेणी की टियर पांच औषधीय गोली थी। क्या कबीले के वे ओझा उत्कृष्ट श्रेणी की टियर पांच औषधीय गोलियों को परिष्कृत कर सकते हैं? इसके अलावा मिहिर भी एक इंसान था। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि मिहिर केवल कीमिया राजा क्षेत्र था। उत्कृष्ट श्रेणी की टियर पांच औषधीय गोली को परिष्कृत करने के लिए दायरे को पार करना, क्या यह वह था जो मनुष्य पूरा कर सकता था? यू हुआन मिहिर को तब तक घूरता रहा जब तक उसकी खोपड़ी में हल्की सी झुनझुनी नहीं हुई। वह यह कहने से खुद को नहीं रोक सका, क्या देख रहे हो? क्या मेरे चेहरे पर फूल हैं? तभी यू हुआन चौंक कर जाग गया। उसने अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए दो बार सूखी खांसी और बगल में खड़ी एक युवा लड़की से कहा, यूशिन, यह लिटिल ब्रदर ये था जिसने तुम्हें बचाया था। तुमने जल्दी से धन्यवाद क्यों नहीं दिया?
दस दिनों के बाद यह यूशिन पहले से ही नीचे उतर सकता था और चल सकता था। बात सिर्फ इतनी थी कि उसके शरीर की आभा अभी भी बहुत कमजोर थी। सबसे अधिक संभावना है यहां तक कि एक स्पिरिट कंडेंसेशन रियलम मार्शल कलाकार भी आया जो उसे आसानी से हरा सकता था। इस यूशिन की दोनों आंखें पानी की तरह थीं, उसकी नाजुक और सुंदर उंगलियां और क्रीम जैसी त्वचा थी। वह सचमुच सर्वांगीण सुंदरी थी। लेकिन मिहिर जानता था कि लोमड़ी की दौड़ स्वाभाविक रूप से आकर्षक थी। रूप धारण करने के बाद वे सभी अप्रतिम सुंदरियां थीं। बात सिर्फ इतनी थी कि यह यूशिन बाकियों से स्पष्ट रूप से अधिक अलग था। यूशिन को यू हुआन का इशारा मिल गया और उसने मिहिर की ओर झुकते हुए कहा, यूशिन मिस्टर ये की जीवन बचाने वाली कृपा के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इन दस दिनों में यूशिन के कान में मिहिर इन दो शब्दों से लगभग घट्टा निकल गया था। उसने पहले ही जीवित रहने की आशा छोड़ दी थी, लेकिन इस आदमी ने उसकी आंखों के सामने उसे बलपूर्वक नरक के द्वार से वापस खींच लिया। इतना ही नहीं, यह आदमी वास्तव में उसकी ताकत वापस पाने में मदद करने के लिए एक औषधीय गोली को परिष्कृत करने में भी उसकी मदद कर रहा था। पूरे समय यह केवल नाम सुनता रहा था, लेकिन उस व्यक्ति को कभी नहीं देखा था। आज आखिरकार उसने उसका असली चेहरा देख लिया। सिवाय यह सुनने के कि मिहिर पहले सिर्फ एक सोलसी रियलम मार्शल आर्टिस्ट था, औषधीय गोलियों को परिष्कृत करने के इस मामले को उसने सुनने के लिए एक मजाक के रूप में लिया था। एक टियर चार मार्शल कलाकार टियर पांच औषधीय गोलियों को परिष्कृत कर रहा है, तुम्हें मजाक करना होगा। बात सिर्फ इतनी थी कि उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मिहिर ने न केवल इसे परिष्कृत किया है, बल्कि यह एक उत्कृष्ट श्रेणी की टियर पांच औषधीय गोली भी है। इस तरह की बात उसकी समझ से परे थी। हाँ हाँ, मिस यूशिन को विनम्र होने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप धन्यवाद देना चाहते हैं तो जाकर छोटी बहन यूशु को धन्यवाद दें। मैंने केवल उसके चेहरे के कारण आपके लिए एक औषधीय गोली बनाई है। मिहिर ने हाथ हिलाते हुए कहा। यूशिन ने खेती पूरी की। उसे पहले कभी इतना अच्छा महसूस नहीं हुआ था। मिहिर द्वारा उसके लिए तैयार की गई स्कंध प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली का सेवन करने से न केवल यूशिन का शरीर पूरी तरह से ठीक हो गया, बल्कि उसकी ताकत भी एक कदम आगे बढ़ गई, जो शुरुआती चरण में पीक टियर पांच तक पहुंच गई। उस शब्द को याद करते हुए जब मिहिर ने उसे औषधीय गोली दी थी, यूशिन फूट फूट कर मुस्कुराने से खुद को नहीं रोक सकी। यह आदमी दूसरे लोगों की भावनाओं के प्रति कितना नासमझ था। वह जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले की युवा स्वामी थी। अन्य लोग उसे चूसने के लिए इंतजार भी नहीं कर सकते थे। मिहिर ने इतनी अच्छी सेवा प्रदान की और वास्तव में इसे यूशु के चेहरे के कारण कहकर खत्म कर दिया। यह स्कंध प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली बहुत चमत्कारी है। मैं वास्तव में नहीं जानता कि उसे गोली का फॉर्मूला कहां से मिला। यह मिहिर कैसा आदमी है? यूशिन को पता चला कि वह अचानक प्रकट हुए इस आदमी के प्रति रुचि से भरी हुई लग रही थी। यूशिन, क्या आपने स्कंध प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली का शोधन पूरा कर लिया है? ठीक इसी समय यू हुआन की आवाज अचानक सुनाई दी। हाँ दादी, यूशिन ने पहले ही रिफाइनिंग पूरी कर ली है।
कृपया अंदर आएं। यू हुआन ने दरवाजे को धक्का दिया और प्रवेश किया। जब उसे पता चला कि यूशिन की खेती वास्तव में उन्नत हो गई है तो उसके पैर अनायास ही रुक गए। यूशिन, तुम, आप वास्तव में सफल हो गए। यू हुआन के चेहरे पर आश्चर्य लिखा हुआ था। उसने कभी नहीं सोचा होगा कि यह स्कंद प्राचीन आत्मा राक्षसी गोली वास्तव में इतनी शक्तिशाली थी जो यूशिन को सीधे भेदने देती थी। यूशिन ने कड़वी मुस्कान के साथ कहा, ऐसा माना जाता है कि शिनेर का यह जीवन मिस्टर ये को बेच दिया गया है। यू हुआन की अभिव्यक्ति कई बार बदली और उसने अंततः एक लंबी आह भरी और कहा, वास्तव में उम्मीद नहीं थी कि एक विदेशी इंसान जो अचानक मेरे कबीले के क्षेत्र में घुस आया, वह वास्तव में आपका रक्षक बन गया। शायद यही नियति है। आप लोग कह रहे हैं, मुझे लापरवाही से शर्तें बताने दीजिए। मिहिर ने यूहुआन की ओर देखा और मुस्कुराते हुए कहा कि यह मुस्कान नहीं थी। यूहुआन मिहिर के रवैये से बहुत प्रभावित हुआ। यह अभिव्यक्ति स्पष्ट रूप से जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले को नीचा दिखा रही थी। यह सही है। मेरे पास अब ज्यादा साल नहीं बचे हैं। जिनेर मेरे कबीले का सबसे उत्कृष्ट जूनियर है। आपका उसे बचाना हमारे पूरे जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले को बचाने के बराबर है। इसलिए चाहे आपके कोई भी अनुरोध हो, मैं उन्हें संतुष्ट कर सकता हूं, यू हुआन ने कहा। मिहिर के रवैये के प्रति यू हुआन बहुत तिरस्कारपूर्ण था। वह किसी भी कीमत पर एक टियर छह विशेषज्ञ भी थी। क्या ऐसा हो सकता है कि वह अभी भी सोलसी रियलम बव्वा के अनुरोध को पूरा नहीं कर सकी? न जाने मिहिर ने सिर हिलाया और मुस्कुराते हुए कहा, मैं जो चाहता हूं वह तुम सच में नहीं दे सकते। मुझे आश्चर्य है कि क्या आपके जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले में एजियो स्पिरिट ट्री है। जब यू हुआन ने सुना तो उसकी भौहें अनायास ही सिकुड़ गईं। एजियो स्पिरिट ट्री, क्या तुम मुझे परेशान कर रहे हो? एजियोर स्पिरिट ट्री स्वर्ग और पृथ्वी की एक आध्यात्मिक वनस्पति है। यह अपने ठिकाने के बारे में अज्ञात है। मुझे आपके लिए एजियोर स्पिरिट ट्री कहाँ मिलेगा? मिहिर ने अपने कंधे उचकाए और कहा, देखा, मैंने कहा था कि तुम इसे बाहर नहीं निकाल सकते, ठीक है। दरअसल डिंग लियांग का पीछा करने से बचने के अलावा मिहिर का अंतहीन जंगल में गहराई तक प्रवेश करना अभी भी एक उद्देश्य था, जो कि एजियोर स्पिरिट ट्री को ढूंढना और यूमेंगली की दिव्य आत्मा की पीड़ा को दूर करना था। जैसे जैसे दो साल की तारीख करीब आ रही थी, मिहिर ने जो औषधीय जड़ी बूटियां बनाई वे पहले से ही उसकी बीमारी को दबाने में लगभग असमर्थ थीं। यदि उसे अभी भी एजियोर स्पिरिट ट्री नहीं मिला तो यू मेंगली का जीवन किसी भी समय खतरे में होगा। यू हुआन बस हैंडल से उड़ने ही वाली थी कि बगल में मौजूद यूशिन ने अचानक कहा, दादी, पहले गुस्सा मत होइए। क्या ऐसा हो सकता है कि दादी दस साल पहले डोंगमिंग क्षेत्र द्वारा भेजी गई खबर भूल गईं? मिहिर यूं ही कह रहा था और उसने सोचा ही नहीं कि सच में कुछ है भी। वह पूछने से खुद को नहीं रोक सका, कैसी खबर? जल्दी बताओ। मिहिर को स्वाभाविक रूप से पता था कि एजियोर स्पिरिट ट्री को ढूंढना कितना कठिन था, इसलिए उन्होंने बिल्कुल भी उम्मीद नहीं रखी। एजियोर स्पिरिट ट्री स्वर्ग और पृथ्वी की आध्यात्मिक जड़ों में से एक था। जन्म से ही इनमें आध्यात्मिकता रहेगी। जब यह एक निश्चित सीमा तक परिपक्व हो जाता है तो यह आसमान तक उड़ सकता है और भूमिगत सुरंग भी बना सकता है। इसका ठिकाना अप्रत्याशित है और इसका पता लगाना बेहद कठिन है।
यूशिन ने कहा, मिस्टर ये, चिंतित मत होइए। ये खबर अभी दस साल पहले की है, हम यह भी नहीं जानते कि यह सच है या नकली। भूल जाओ कि यह सच है या नकली, जल्दी से बताओ कि यह किस बारे में है, मिहिर ने आग्रह किया। यूशिन ने सिर हिलाया और कहा, दस साल पहले डोंगमिन क्षेत्र के मोयुन पर्वत पर कहानी यह है कि किसी ने पहले एक एज्योर स्पिरिट ट्री देखा था। लेकिन उस व्यक्ति ने एज्योर स्पिरिट ट्री को तीन दिन और रात तक ट्रैक किया और अंत में उसे खो दिया। मिहिर ने एक पल के लिए सोचा और कहा, बस इतना। क्या आप थोड़ा और विस्तार से बता सकते हैं? ऐसा कहा गया था कि उस व्यक्ति ने सभी प्रकार के तरीकों का इस्तेमाल किया था, लेकिन न केवल वह एज्योर स्पिरिट ट्री को नहीं पकड़ पाया, बल्कि उसे एज्योर स्पिरिट ट्री से चोट भी पहुँची। वह व्यक्ति कौन है? डार्कफिन टाइगर कबीले का निवर्तमान कबीले प्रमुख। इस डार्कफिन टाइगर कबीले प्रमुख का उल्लेख करते हुए यूशिन के शब्दों में गहरा विस्मय और श्रद्धा थी। बहुत स्पष्ट रूप से इस कबीले के मुखिया से निपटना आसान नहीं था। यह सुनकर मिहिर ने सिर हिलाया और कहा, ठीक है, मैं समझ गया। बहुत बहुत धन्यवाद, मिस यूशिन। क्या मिस्टर ये डोंगमिन शहर जाना चाहते हैं? यूशिन ने अचानक पूछा। ए, क्यों? क्या कुछ गड़बड़ है? मिहिर ने उत्सुकता से कहा। डार्कफिन टाइगर कबीला संपूर्ण ईश्वर निषिद्ध दानव क्षेत्र के अधिपतियों में से एक है। उन्हें बाहरी लोगों से बहुत नफरत है, इंसानों से तो बिल्कुल भी नहीं। मिस्टर ये, मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, मिस यूशिन से छुपते हुए नहीं, मैं एक दोस्त को बचाने के लिए इस एज्योर स्पिरिट ट्री को ढूंढ रहा हूँ। चाहे कितनी भी मुश्किल हो, मुझे भी जाना ही होगा। मिहिर ने इसे बहुत लापरवाही से कहा, लेकिन यूशिन का दिल कांप गया। मार्शल कलाकार अधिकतर स्वार्थी होते थे। मित्रों के लिए भरसक प्रयास करने वाले लोग बहुत कम थे। इस बात को नजरअंदाज करते हुए कि डार्क फिएंड टाइगर कबीला कितना मजबूत था, केवल इस एज्योर स्पिरिट ट्री के बारे में बात करते हुए इससे निपटना पहले से ही बेहद कठिन था। मिस्टर ये बहुत सम्माननीय हैं, यूशिन ने प्रशंसा की। हूँ, मैं केवल उसका एक उपकार हूँ, सम्माननीय होने या कुछ भी होने से बहुत दूर। ओह, ठीक है, मुझे आप दोनों से एक प्रश्न पूछना है। यदि उत्तर देना सुविधाजनक नहीं है तो इसे भूल जाइए, मिहिर ने कहा। और तुम पूछो दूर। मैं जो कह सकता हूँ, स्वाभाविक रूप से कहूँगा। यू हुआन ने जब सुना कि मिहिर ने एक दोस्त की खातिर यह जोखिम उठाने की हिम्मत की है तो उसका दिल भी थोड़ा हिल गया। उसकी जुबान तेज थी, लेकिन दिल से उसका व्यक्तित्व नरम था, और वह वास्तव में मिहिर को पहले से ही उनमें से एक के रूप में मानती थी। यह ईश्वर द्वारा निषिद्ध दानव क्षेत्र अनंत दुनिया का एक छोटा सा क्षेत्र है, लेकिन अंदर का क्षेत्र बहुत विशाल है। क्या ऐसा हो सकता है कि इस जगह ने अपने आप एक दुनिया बना ली हो? एंडलेस वर्ल्ड केवल मध्य क्रम की छोटी दुनिया है और टियर छह विशेषज्ञों को समायोजित करने में पूरी तरह से असमर्थ है। वास्तव में यहाँ इतने सारे टियर छह विशेषज्ञ क्यों हैं? मिहिर ने अपना संदेह पूछा। मिहिर के वर्तमान साधना क्षेत्र में वह अंतरिक्ष की शक्ति को बिल्कुल भी महसूस नहीं कर सका, लेकिन उसे हल्का सा एहसास हो रहा था कि यह जगह शायद इतनी साधारण जगह नहीं है।
एक बार जब यहाँ के विशेषज्ञों को बाहर रखा गया तो अंतिम दुनिया, यहाँ तक कि भयंकर आंधी वाली दुनिया के बारे में भी भूल जाइए, वे भी पार कर सकते थे। यहाँ तक कि जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले, जो इस तरह का एक छोटा सा कबीला है, में भी एक टियर छह विशेषज्ञ था, अन्य कुलों की तो बात ही छोड़ दें। बात सिर्फ इतनी थी कि मिहिर को बहुत उत्सुकता थी कि अंतिम दुनिया के अंदर इतनी छोटी सी दुनिया क्यों जुड़ी होगी। यह जब यू हुआन ने मिहिर की बातें सुनी तो वह झिझकने से खुद को नहीं रोक सकी। हाँ हाँ, मैं बस यूं ही पूछ रहा था। अगर बोलना सुविधाजनक नहीं है तो इसे वहीं छोड़ दें, मिहिर ने बिना किसी परवाह के कहा। ऐसा नहीं है कि बताना सुविधाजनक नहीं है, लेकिन मैं आपको उत्तर देने में बिल्कुल भी असमर्थ हूं, क्योंकि मैं देव निषिद्ध दानव क्षेत्र की उत्पत्ति के बारे में भी नहीं जानता। हमारी राक्षस जाति पीढ़ियों से यहाँ रहती आई है और हमारा जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीला बस सबसे निचला गुट है। मैंने सुना है कि उन शक्तिशाली गुटों में टियर सात विशेषज्ञ भी मौजूद हैं, यू हुआन ने कहा। भले ही यू हुआन एक टियर छह दानव थी, वह ईश्वर निषिद्ध दानव क्षेत्र के निचले पायदान पर एक अस्तित्व मात्र थी, बस कई रहस्यों से संपर्क नहीं हो सका। जब मिहिर ने यू हुआन की बातें सुनी तो वह भी अंदर से बहुत चौंक गया। इस स्थान पर वास्तव में टियर सात विशेषज्ञ थे। टियर सात पावर हाउस। टियर सात पावर हाउस अस्तित्व को समायोजित करने में सक्षम होने के लिए इस स्थान को कितना स्थिर होना चाहिए। कम से कम मिहिर को पता था कि कई बेहद स्थिर विशेष दुनियाओं की बेहद कम संख्या के अलावा टियर सात विशेषज्ञों के लिए निचले क्षेत्रों में मौजूद रहना असंभव था। और वो दुनिया मिहिर उन सभी को जानता था। यह निश्चित रूप से अंथीन दुनिया नहीं थी। तो फिर उसकी आंखों के सामने इस देव निषिद्ध दानव क्षेत्र का कैसा अस्तित्व था? मिहिर को अचानक पता चला कि यह अंथीन दुनिया वास्तव में एक रहस्यमय जगह थी। यद्यपि विश्व व्यवस्था ऊंची नहीं थी और आदिवासियों के पास अधिक शक्ति भी नहीं थी, तथापि इसमें अनेक रहस्य छुपे हुए थे। यहां तक कि वह एक दिव्य क्षेत्र का पूर्व शिखर अस्तित्व भी इस छोटे से विश्व की वास्तविक स्थिति का पता नहीं लगा सका। ईश्वर निषिद्ध दानव क्षेत्र जैसे विशेष स्थान के अपने स्वयं के रहस्य थे। बात सिर्फ इतनी थी कि यूहुआन की शक्ल देखकर वह शायद अनजान थी। ठीक तो ऐसा लगता है कि डोंगमिन क्षेत्र की यात्रा करने की आवश्यकता है। मिहिर भी इस देव निषिद्ध दानव क्षेत्र के प्रति जिज्ञासा से भर गया। उसी समय जब वह एजियो स्पिरिट ट्री की खोज कर रहा था, स्वाभाविक रूप से उसे भी थोड़ा अन्वेषण करना पड़ा। उन्हें यह आभास था कि यह देव निषिद्ध दानव क्षेत्र संभवतः प्राकृतिक रूप से नहीं बल्कि लोगों द्वारा बनाया गया है। यदि ऐसा न होता तो यहाँ मनुष्यों का अस्तित्व न होना असंभव था और वे मनुष्यों को देखकर उन्हें मार न डालते। जिसका अर्थ यह भी था कि किसी ने जानबूझकर यहाँ को बाहरी दुनिया से अलग करने के लिए इस पैतृक शिक्षा को आगे बढ़ाया है। और सच में मिहिर के अलावा अंतिम दुनिया के लिए मनुष्यों का सार भक्षण करने वाले भ्रमित करने वाले कोहरे से गुजरना और यहाँ प्रवेश करना भी असंभव था। फिर ऐसे स्थान को विभाजित करने में सक्षम होने के लिए जो ईश्वर निषिद्ध दानव क्षेत्र को समायोजित कर सके, उस व्यक्ति को कितनी दुर्जेय शक्ति होनी चाहिए। लेकिन मिहिर जानता था कि दस महान दिव्य राजाओं जैसे अस्तित्व भी संभवतः इसे हासिल नहीं कर सकते थे। इस तरह तब केवल एक ही व्याख्या थी, देवता क्षेत्र बिजली घर। केवल देवता क्षेत्र के पावर हाउसों में ही ऐसे विशेष स्थान को विभाजित करने की ताकत थी। देवता क्षेत्र को छूने वाली कोई भी और सभी चीज मिहिर को स्वाभाविक रूप से बहुत दिलचस्पी थी।
देवता क्षेत्र तक पहुँचने के लिए व्यक्ति को देवता क्षेत्र के लुप्त होने के रहस्यों को उजागर करना होगा। और इन रहस्यों को दैवीय क्षेत्र के कई विशेषज्ञों ने इतने वर्षों तक खोजा, लेकिन कोई भी इसके रहस्य को उजागर नहीं कर सका। मिहिर ने पहले भी थोड़ा समझने की कोशिश की थी, लेकिन जो चीजें उसने अपने पिछले जीवन में खोजी थीं, वे इस जीवन जितनी भी नहीं थीं। भले ही यह दिव्य लिपि थी या रहस्यमयी काला मनका या विशाल स्वर्ग पगोड़ा या यहाँ तक कि यह ईश्वर निषिद्ध दानव क्षेत्र, यह अंतहीन दुनिया अनगिनत जटिल तरीकों से देवता क्षेत्र से जुड़ी हुई लगती थी। उसका अनंत विश्व में पुनर्जन्म लेना, क्या यह भी स्वर्ग द्वारा पूर्व निर्धारित व्यवस्था थी? यू हुआन और यूशिन स्वाभाविक रूप से मिहिर के विचारों को नहीं जानते थे। मिहिर को यह कहते हुए कि वह डोंगमिंग क्षेत्र में जाना चाहता है, यू हुआन ने कहा, तुम्हारे लिए अकेले डोंगमिंग क्षेत्र में जाना बहुत खतरनाक है। इस बुजुर्ग को अभी भी कबीले में किला संभालना है और आपके साथ यात्रा करना सुविधाजनक नहीं है। चूंकि आपने यूशिन को बचाया है, इसलिए उसे आपका अनुसरण करने दें। कम से कम वह आपके लिए मार्गदर्शक भी तो बन सकती है। मिहिर ने सिर हिलाया और कहा, चूंकि यह मामला है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद पुराने पूर्वज। मिहिर ने मना नहीं किया। यह ईश्वर निषिद्ध दानव क्षेत्र है, वह स्थिति के प्रति पूरी तरह से अंधा था और वास्तव में उसे एक मार्गदर्शक की आवश्यकता थी। यदि वह स्वयं चलता तो न जाने कितना अनावश्यक लंबा रास्ता तय करना पड़ता। तीनों लोग अभी बातें कर रहे थे, तभी यूशु हड़बड़ाहट में दौड़ता हुआ आया और उसने तुरंत कहा, पुराने पूर्वज अच्छे नहीं, अच्छे नहीं। बड़ी बहन यू लिंग और डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले के लोगों के बीच झड़प हुई और वे उनके द्वारा घायल हो गए। यूशिन की अभिव्यक्ति अचानक बदल गई और उसने कहा, क्या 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 हुआ? यू लिंग बिना किसी कारण के डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले के साथ संघर्ष में क्यों पड़ेंगे? यूशु ने कहा, बड़ी बहन यू लिंग हमें बाहर गश्त करने के लिए ले आई। नतीजा यह हुआ कि हमें थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव का एक क्षेत्र मिल गया। सिवाय इसके कि थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव का वह विस्तार हमारी भूमि की सीमा और डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले की सीमा पर स्थित है और उन्होंने उस फल ग्रोव को भी सौभाग्य से खोज लिया। डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले के लोग बहुत दबंग थे और उन्होंने जोर देकर कहा कि थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव की खोज उनके द्वारा की गई थी। बड़ी बहन यू लिंग ने अंत में उचित आधार पर दृढ़ता से तर्क दिया। अंततः अंत में वह स्वाभाविक रूप से घायल हो गई। मिहिर ने बगल में खड़े होकर ध्यान से सुना और जानता था कि यह परिणाम भी होना ही था। यू लिंग के व्यक्तित्व के साथ डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले के साथ संघर्ष होना तय था। हालांकि जब मिहिर ने थंडर एसेंस फ्रूट तीन शब्द सुने तो अनायास ही उसकी आंखों में भी रोशनी चमक उठी। यह थंडर एसेंस फल एक दुर्लभ चीज थी। इसमें स्वाभाविक रूप से बिजली की शक्ति थी और मार्शल कलाकारों को थंडर की अवधारणा विकसित करने में मदद मिल सकती थी। इस थंडर एसेंस फ्रूट का अविश्वसनीय पहलू यह था कि इसे समझने की आवश्यकता नहीं थी। किसी को बस इसे सीधे निगलना होगा और इसे परिष्कृत करना होगा और यह उनकी सार ऊर्जा को थंडर की अवधारणा को ले जाने दे सकता है, एक अत्यंत स्वर्ग विरोधी स्वर्ग और पृथ्वी की आत्मा का फल। यह सोचने के लिए कि देव निषिद्ध दानव क्षेत्र में प्रवेश करने पर उसे ऐसे खजाने का सामना करना पड़ा। स्वर्ग और पृथ्वी के खजाने भाग्य वालों को मिलेंगे। जब से मिहिर ने इस चीज के बारे में सुना, स्वाभाविक रूप से उसके लिए इसे ऐसे समझना असंभव था जैसे उसने देखा ही नहीं। बेशक भले ही यह थंडर एसेंस फ्रूट न हो, मिहिर संभवतः जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले के मामलों में भी उदासीन रवैया नहीं अपनाएगा। घृणित बुरे सांपों का यह झुंड केवल दिन भर हमें धमकाना ही आता है।
यदि उनमें क्षमताएं हैं तो ब्लैकविंड राक्षसी भेड़ियों पर हावी हो जाएं, यूशिन ने गुस्से से कहा। दरअसल यूशिन का साधना क्षेत्र अन्य जातियों की कनिष्ठ पीढ़ी की तुलना में बहुत कम नहीं था, लेकिन जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले की युद्ध शक्ति गंभीर रूप से भयानक थी। इसकी तुलना में सांप जाति और भेड़िया जाति की युद्ध शक्ति बहुत चुनौतीपूर्ण थी। यूशु भी क्रोधित थी और उसने कहा, डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीला केवल ब्लैकविंड डेमोनिक वुल्व्स कबीले को चूसना जानता है। वे उनके प्रति अहंकारी होने का साहस कैसे कर सकते हैं? मिहिर ने अचानक यू हुआन से कहा, पुराने पूर्वज यू हुआन, वे पहले से ही आपके दरवाजे पर धमका रहे हैं, क्या आप कार्रवाई नहीं करने जा रहे हैं? यू हुआन की अभिव्यक्ति बदल गई और उसने कड़वी मुस्कान के साथ कहा, हमारे एज्योर पर्वतीय क्षेत्र के विभिन्न कुलों का एक अलिखित नियम है, टियर छह विशेषज्ञों को युवा पीढ़ी के मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। एक बार जब मैं कार्रवाई करूंगा तो यह निश्चित रूप से उनके पुराने पूर्वज को हिला देगा। उस समय इसे हल करना और भी कठिन होगा। मिहिर ने सिर हिलाया और कहा, चलो फिर चलते हैं। मैं देखने के लिए आप सभी के साथ चलूंगा। आप? यूशिन ने हैरानी से कहा। लेकिन जब यूशु ने सुना तो बहुत खुश हुई और बोली, यह सचमुच बहुत अच्छी बात है कि बिग ब्रदर मिहिर मदद करने को तैयार हैं। Young lord, big brother Mihir बहुत मजबूत है। बड़ी बहन यू लिंग उसके हाथों में एक अदलाबदली भी नहीं कर सकती। यूशु जिस बारे में बात कर रहा था वह तब की बात है जब मिहिर फर्स्ट लेवल सोलसी पर था। अब जब मिहिर दूसरे स्तर के सोल सागर में घुस गया तो वह ओरिजिन स्पिरिट नाइन ट्रांसफॉर्मेशन का उपयोग किए बिना भी यूलिंग को एक शॉट कर सकता था। जब यूशिन ने यह सुना तो वह अंदर से चौंकने से खुद को नहीं रोक सकी। वह वास्तव में नहीं जानती थी कि मिहिर की मार्शल पथ शक्ति वास्तव में इतनी शक्तिशाली थी। इन कुछ दिनों से वह सुन रही थी कि मिहिर की गोली परिशोधन कितनी अविश्वसनीय थी और उसके चिकित्सा कौशल कितने शानदार थे। लेकिन मिहिर की सोलसी दायरे की खेती की सीमा ने उसे अवचेतन रूप से महसूस कराया कि मिहिर अपर्याप्त था। यह सोचना कि मिहिर की युद्ध शक्ति वास्तव में इतनी शक्तिशाली थी। यूशु के नेतृत्व में मिहिर की पार्टी बहुत जल्द उस थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव में पहुंची। बहुत दूर मिहिर पहले से ही फलों के बगीचे के अंदर से निकलने वाली गड़गड़ाहट और बिजली की शक्ति को महसूस कर सकता था। फलों के बगीचे के बाहर इस समय दो पक्ष आमने सामने थे। वे वास्तव में डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले और जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले थे। यूशिन को पहले ही यंग लॉर्ड वुल्फ फैंग ने बुरी तरह पीटा था। यू लिंग, आप पहले से ही अपने कबीले के सबसे मजबूत व्यक्ति हैं। अभी अभी वह जवान लड़की चुपचाप वहां से खिसक गई। क्या ऐसा हो सकता है कि वह अभी भी कोई शक्तिशाली सुदृढ़ीकरण ला सके? क्या ऐसा हो सकता है कि वह युहुआन को वह पुरानी बात बताने गई हो? हे हे, काले कपड़े पहने एक युवक ने ठंडी मुस्कान के साथ कहा, एन बिंग ढीठ मत बनो। मैं आपको बता दूं, यंग लॉर्ड पहले ही एक विशेषज्ञ से इलाज करा चुकी है और अब उसकी ताकत भी वापस आ गई है। यू लेंग ने अपनी चोट संभाली और कहा, हाँ हाँ हाँ, युवा लॉर्ड वुल्फ फैंग कार्रवाई कर रहा है, यह पहले से ही बहुत अच्छा है। अगर यूशिन वह लड़की बच सकती है।
इस बात को एक तरफ रखते हुए कि यूशिन बुरी तरह से घायल हो गई है, भले ही वह पूरी तरह से ठीक हो, अगर वह आती तो वह मेरी पराजित प्रतिद्वंद्वी भी होती। एन बिंग ने अहंकारपूर्वक कहा। क्या ऐसा है? यूशिन की आभा बदल गई और यू लिंग के सामने अवरुद्ध हो गई। युवा भगवान। जब यू लिंग और बाकी लोमड़ी कबीले ने यूशिन को देखा तो वे सभी रोमांचित हो गए। यूशिन ने पलटकर यू लिंग को हल्की सी मुस्कान दी और कहा, यह तुम्हारे लिए बहुत कठिन रहा है यू लिंग, बाकी सब मुझ पर छोड़ दो। यू लिंग इस समय घावों से भरा हुआ था और बहुत दुखी लग रहा था, लेकिन वह इस समय अपनी चोटों के बारे में भूल गई और आश्चर्य से बोली, यंग लॉर्ड, आप वास्तव में सफल हो गए। यूशिन ने मुस्कुराते हुए कहा, यह सब मिस्टर ये की औषधीय गोली का धन्यवाद था। बात खत्म करने के बाद यूशिन पलटी और उसका चेहरा बर्फ जैसा ठंडा हो गया और बोली, एन बिंग, क्या तुमने पहले नहीं कहा था कि अगर मैं आऊंगी तो भी मैं तुम्हारी पराजित प्रतिद्वंद्वी हूं? अब जब मैं यहां हूं तो तुम मुझे हराने की कोशिश क्यों नहीं करते? N Bing dark shadow lightning snake कबीले का दूसरा सबसे मजबूत व्यक्ति था और मूल रूप से यूशिन के समान ही था। यदि उन्होंने वास्तव में मारपीट का आदान प्रदान किया तो सबसे अधिक संभावना है कि यूशिन उसका मुकाबला नहीं कर रहा था। यह सिर्फ इतना था कि उसने कभी सोचा भी नहीं था कि यूशिन ने वास्तव में एक सफलता हासिल की और चरम प्रारंभिक चरण टियर पांच तक पहुंच गया। लेकिन उन्होंने अपनी बात पहले ही कह दी। इस समय चाहे कुछ भी हो, उन्हें वापस लेना अच्छा नहीं था। वह केवल अपनी खोपड़ी सख्त कर सका और बोला, हम एक छोटा सा लोमड़ी का कबीला हमारे डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले के सामने भी अहंकारी होने का साहस करता है। वे शब्द मेरे द्वारा कहे गए थे। तुम मेरा क्या कर सकते हो? चूंकि आपने उन्हें कहा है तो मैं आपको उन्हें वापस निगलने पर मजबूर कर दूंगा। आखिरकार यूशिन एक कबीले की युवा स्वामी थी और उसका स्वभाव बहुत ही दबंग था। इस समय भड़कते हुए वह किसी पुरुष से कमतर न स्त्री थी। जैसे ही वह बोली, यूशिन ने एन बिन की ओर हाथ मारा। एक बिंग स्पष्ट रूप से यूशिन के साथ संघर्ष किए बिना खुद को पकड़े जाने की अनुमति नहीं देगा। राक्षस जाति के साधना क्षेत्रों के बीच असमानता इतनी स्पष्ट नहीं थी। भले ही यूशिन को एक सफलता मिली, लेकिन वह थोड़े समय के भीतर एन बिन को हटाना चाहता था, लेकिन यह संभव नहीं था। यू लिंग को बहुत पसीना आ रहा था। अभी अभी वह जबरदस्ती वहीं लटक रही थी। जब यूशिन पहुंची तो वह और अधिक दृढ़ नहीं रह सकी। ठीक इसी समय उसके सामने एक औषधीय गोली आ गई। यू लिंग ने अपना सिर उठाया और देखा, मिहिर के अलावा यह कौन हो सकता है? इसे खाएं, आपकी चोटें जल्द ही ठीक हो जाएंगी, मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा। यू लिंग अभी भी झिझक रहा था जब मिहिर ने फिर कहा, तुम्हारी कई चोटें छुपी हुई जगहों पर हैं। दरअसल आप बहुत पहले लड़ाई नहीं कर सकते थे। आप अभी अभी वहां जबरदस्ती लटके हुए थे और आपकी चोटें पहले ही बहुत गंभीर रूप से खराब हो चुकी हैं। यदि आप उपचार नहीं करते हैं तो आपकी नींद को नुकसान पहुंचने और भविष्य में आपकी खेती प्रभावित होने की बहुत अधिक संभावना है। मिहिर को ऐसा कहते सुनकर यू लिंग की अभिव्यक्ति बदल गई और उसने मिहिर के हाथ से औषधीय गोली छीन ली और सीधे निगल ली। जब औषधीय गोली उसके पेट में पहुंची तो यू लिंग की चोटों पर तत्काल प्रभाव देखा गया और सुधार हुआ। यू लिंग की अभिव्यक्ति बदल गई और वह मिहिर की ओर देखने से खुद को नहीं रोक सकी। ऊहू, संदेह की जरूरत नहीं है।
यह औषधीय गोली वही है जो आपके परिवार के युवा स्वामी ने खाई थी। मैं इन कुछ दिनों में समय निकालने में कामयाब रहा और कुछ और सुधार किए, मिहिर ने हंसते हुए कहा। मिहिर वर्तमान में देव निषिद्ध दानव क्षेत्र में रह रहा था। उसके पास जो ह्यूमन मार्शल आर्टिस्ट की औषधीय गोलियां थीं, वे स्वाभाविक रूप से बहुत काम की नहीं थीं। इसलिए उन्होंने इन दो दिनों में समय निकाला और आपातकालीन स्थिति के लिए कुछ और स्कंद प्राचीन आत्मा राक्षसी गोलियों और अन्य औषधीय गोलियों को परिष्कृत किया। बात सिर्फ इतनी थी कि उसे उम्मीद नहीं थी कि इसे इतनी जल्दी उपयोग में लाया जाएगा। यू हुआन ने स्वाभाविक रूप से मिहिर की सभी मांगों को पूरा किया। यू लिंग सतह पर बर्फ की तरह ठंडी थी, लेकिन उसके दिल में वह अंदर तक सदमे में थी। यह एक उत्कृष्ट श्रेणी की औषधीय गोली थी। इसे इतनी लापरवाही से लोगों को दे रहे हैं? रुको नहीं, अगर उसे दिया भी गया तो उसने अपनी पलकें भी नहीं झपकाई। इस व्यक्ति की कीमिया कौशल किस प्रकार के दायरे तक पहुंच गई? यू लिंग को पता था कि कबीले के पांचवें स्तर के जादूगर अगर किसी भी उच्च श्रेणी की औषधीय गोलियों को परिष्कृत करते हैं तो उनमें से प्रत्येक इसे अपने पास रखने के लिए एक खजाने की तरह मानते हैं। ट्रांसेंडेंट ग्रेड टियर पांच औषधीय गोलियां यू लिंग ने पहले भी नहीं देखी थी। इस बंदे ने वास्तव में इसे निकाला और उसे ऐसे ही दे दिया। उसके साथ उसके संबंध इस हद तक अच्छे कब से थे? किसी को यह जानना होगा कि दस दिन पहले वह उसे मारना भी चाहती थी। मिहिर ने यू लेंग की ओर देखा और ठंडी मुस्कान के साथ कहा, मुझे उस तरह की नजरों से देखने की जरूरत नहीं है। दरअसल मैंने केवल छोटी बहन यूशु के चेहरे के कारण आपकी चोटों का इलाज किया था। मुझे लगता है कि यदि आप मर गए तो वह निश्चित रूप से बहुत टूटे हुए दिल से रोएगी। यू लिंग की अभिव्यक्ति गहरी हो गई और वह घटनास्थल पर हैंडल से उड़ने ही वाली थी, लेकिन यूशु ने उसे रोक लिया। यूशु का छोटा चेहरा लाल हो गया था। पहले की बातें उसने सब कुछ सुना। उसने शर्माते हुए यू लिंग से कहा, बिग ब्रदर मिहिर आपके साथ मजाक कर रहा है, क्या आप अभी तक नहीं बता सकते इतनी बहुमूल्य औषधि की गोली वह मेरे चेहरे के कारण तुम्हें कैसे दे सकता है? लेकिन मिहिर ने हंसते हुए कहा, हे छोटी बहन यूशु, अनावश्यक रूप से विनम्र मत बनो। यदि तुम्हारे चेहरे की खातिर नहीं तो मैंने तुम तीनों को उसी समय मार डाला होता और फिर दुनिया भर में घूमता रहता। यू लिंग के बारे में भूल जाइए, यहां तक कि अपने परिवार के युवा स्वामी को औषधीय गोलियों को परिष्कृत करने में मदद करने के बावजूद मैं आपके चेहरे को भी ध्यान में रख रहा था। हालांकि यू लिंग को औषधीय गोली देना पूरी तरह से आपके चेहरे के कारण नहीं था, लेकिन इसका आधा कारण यह भी था। मैं मिहिर जिसके साथ भी मित्र की तरह व्यवहार करूंगा, मैं स्वाभाविक रूप से उसकी हर तरह से मदद करूंगा। परंतु यदि कोई मुझे उकसाएगा तो मैं अवश्य मार डालूंगा और आनंद भी करूंगा। यूशु का छोटा सा चेहरा और भी लाल हो गया। उसे सचमुच उम्मीद नहीं थी कि वह मिहिर के दिल में इतनी महत्वपूर्ण थी। यहां तक कि जब यू लिंग ने यह सुना तो वह भी दंग रह गई। मिहिर ने जो कहा वह गलत नहीं था। वास्तव में उस समय उसके पास उन तीनों को मारने की ताकत थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। पता चला कि यह वास्तव में यूशु के चेहरे के कारण था। लेकिन जिस चीज को लेकर यू लिंग और भी अधिक उत्सुक था, उसका दूसरा कारण मिहिर था। फिर कारण का दूसरा भाग यू लिंग पूछने से खुद को रोक नहीं सका। कारण का दूसरा भाग, आप अपने कुल के लिए कड़वे अंत तक लड़ सकते हैं, यह साहस मेरे सम्मान के योग्य है।
ऐसा लगता है कि आप उतने भी अनुचित नहीं हैं जितना मैंने सोचा था, मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा। जब यू लिंग ने ये शब्द सुने तो उसका चेहरा अनायास ही लाल हो गया। उसने यह नहीं सोचा था कि मिहिर द्वारा उसे इतनी कीमती औषधीय गोली देना वास्तव में इसी कारण से था। और ठीक उसी समय यूशिन और एन बिंग की लड़ाई पहले से ही बेहद गर्म स्थिति में पहुँच गई थी। यू लिंग और यूशु का ध्यान भी वहाँ की लड़ाई की चीखों ने आकर्षित किया। आराम करना। आपके परिवार के युवा स्वामी ने पहले ही पूर्ण पहल पर कब्जा कर लिया है। वे जल्द ही विजेता का निर्धारण करने में सक्षम होंगे, मिहिर ने शांत भाव से कहा। दरअसल मिहिर को दोनों के बीच लड़ाई के कुछ देर बाद ही विजेता का पता चल गया था। इसलिए, इसीलिए उसने दोनों लड़कियों से शांति से बातचीत की। यू लिंग और यूशु भी मिहिर की बातें सुनकर बहुत उत्साहित हुए। दरअसल मिहिर की उम्मीदों के मुताबिक दस चालों के बाद यूशिन का फ़ायदा स्पष्ट होता जा रहा था। उसने एब बिंग पर तब तक दबाव डाला जब तक कि वह परेशान महसूस नहीं करने लगा। अन्य दस चालें बीत गईं। यूशिन ने एन बिंग की एक लापरवाही को पकड़ लिया और एक हथेली से उड़ते हुए एन बिंग को मारते हुए सीधे लक्ष्य की ओर बढ़ गया। एक बिन, देखो क्या तुम अब भी मेरे कबीले के क्षेत्र में जंगली कार्रवाई करने की हिम्मत करते हो? जल्दी से अपने लोगों को लाओ और मेरे लिए वापस आओ। इस थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव का अधिकांश हिस्सा हमारे जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले के क्षेत्र में है। यदि आप लोग चाहें तो भी आपको केवल अपना हिस्सा लेने की अनुमति है। यूशिन ने राजसी ढंग से कहा। यूशिन को इस समय पूर्णता पर उत्साह की भावना महसूस हुई। वह हमेशा अतीत में एन बिंग से थोड़ी कमज़ोर रही थी। इससे जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले अपना सिर ऊँचा रखने में असमर्थ हो गए। किसी कबीले का सबसे ताकतवर व्यक्ति दूसरे लोगों के दूसरे सबसे ताकतवर व्यक्ति को भी नहीं हरा सकता था। यह बहुत अपमानजनक था। निःसंदेह चेहरा खोना छोटी बात थी। लोगों द्वारा लगातार धमकाया जाना एक बड़ा मुद्दा था। इस बार उसने मिहिर की औषधीय गोली उधार ली और मौके का फ़ायदा उठाते हुए आखिरकार एन बिंग को पीछे छोड़ दिया। कौन जानता था कि एन बिंग पूरी तरह से अविचलित थी और ज़ोर से हँसते हुए बोली, यूशिन, तुम्हें नहीं लगता कि मुझे हराने से सब कुछ ठीक हो जाएगा, है ना? मैं आपको बता दूँ, हमने यंग लॉर्ड एन जुआन को बहुत पहले ही सूचित कर दिया था। वह एक मिनट में पहुँचने वाला है। उस वक्त मैं देखूँगा कि तुम अब भी इस तरह की बड़ी बड़ी बातें कहने की हिम्मत करते हो या नहीं। थंडर एसेंस फ्रूट ग्रो का यह विस्तार हमारा डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीला इस पर तुला हुआ है। जब ये शब्द सामने आए तो यहाँ जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले के सभी भाव काफ़ी हद तक बदल गए। डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले के युवा स्वामी एन जुआन भी युवा पीढ़ी के सबसे मज़बूत व्यक्तियों में से एक हैं। यूशिन को स्वाभाविक रूप से पता था कि भले ही वह आगे बढ़ी, लेकिन वह संभवतः एन जुआन की बराबरी नहीं कर सकती थी। हाँ हाँ हाँ। डरा हुआ है ना? बस अपनी इस थोड़ी सी ताकत के साथ आप थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव पर भी कब्जा करना चाहते हैं। हमारा डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीला स्वाभाविक रूप से गड़गड़ाहट और बिजली की शक्ति विकसित करता है। इन थंडर एसेंस फलों को प्राप्त करना बाघ में पंख जोड़ने जैसा है। छोटी लोमड़ियों का एक झुंड भी थंडर एसेंस फलों का हिस्सा पाने की इच्छाधारी सोच रखता है।
एन बिंग ने अहंकारपूर्वक कहा। यूशुन की अभिव्यक्ति कई बार बदली, लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे कैसे खंडन करना चाहिए। दानव जाति की दुनिया शिकार के भोजन और मज़बूत दावत के बारे में और भी अधिक विशिष्ट थी। जिसकी ताकत अधिक होगी, वही बॉस होगा। जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीला कमज़ोर था। भले ही यह थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव पूरी तरह से उनके क्षेत्र में था, डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीला उन्हें मामूली मौका भी नहीं देगा। जब तक जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले ने थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव के इस हिस्से की खोज नहीं की और डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले ने इसकी बिल्कुल भी खोज नहीं की। वर्तमान में इस तरह की स्थिति में उनके लिए लूट का हिस्सा लेना बहुत कठिन था। यूशिन की अभिव्यक्ति देखकर एन बिंग और भी घमंडी हो गया। घुरघुराहट के साथ रेंगते हुए उसने अपने शरीर पर लगी चोटों की भी परवाह नहीं की और अपने साथियों को आदेश दिया, आप में से कुछ लोग मेरे लिए एक चेतावनी पंक्ति लगा दें। मैं देखना चाहता हूं कि क्या ये छोटी लोमड़ियां वास्तव में हमारे डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले को भड़काने की हिम्मत करती हैं या नहीं। हाँ लॉर्ड एन बिंग। हाँ हाँ सचमुच स्वर्ग देख रहा है। थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव का एक हिस्सा वास्तव में यहाँ दिखाई दिया। इस थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव के साथ यंग लॉर्ड एन जुआन की ताकत निश्चित रूप से एक कदम आगे बढ़ेगी। जल्द ही यंग लॉर्ड एन जुआन की ताकत वुल्फ फैंग से भी आगे निकलने में सक्षम हो सकती है। उस समय यह मेरे डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले के लिए वास्तव में ऊपर उठने का अवसर होगा। ऐसा लग रहा था जैसे बिंग ने पहले ही उस दिन को देख लिया था जब कबीला उठ खड़ा हुआ था। उसके चेहरे का मांस कुछ हद तक उत्तेजना से कांपने लगा था। हे हे, क्या तुम ये छोटी लोमड़िया अभी तक नहीं जा रही हो? जब यंग लॉर्ड एन जुआन आएगा तो यह शायद इतना आसान नहीं होगा, भले ही आप सभी वहां से चले जाना चाहें। एन बिंग ने हंसी के साथ कहा। यूशिन के चेहरे पर भाव बहुत बदसूरत थे। यह thunder essence fruit grove jade fest fairy fox कबीले के डोमेन के भीतर था। क्या ऐसा हो सकता है कि वे हार ही माने? वह कैसे तैयार हो सकती थी? यूशु की प्यारी मुट्ठियां भी कसकर भींच ली गईं और उसने क्रोधित दृष्टि से कहा, लोगों का यह समूह बहुत अनुचित है। यह थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव स्पष्ट रूप से हमारे क्षेत्र में है। वे वास्तव में इस पर अपना कब्जा करना चाहते हैं। यदि वे हमें सामान्य रूप से धमकाते हैं तो यह ठीक है, लेकिन इतना बड़ा भाग्यशाली मौका वास्तव में वे हमें थोड़ा सा भी नहीं दे रहे हैं। मिहिर मन ही मन मुस्कुराया। यह यूशु छोटी लड़की वास्तव में मासूम थी। थंडर एसेंस फ्रूट, यह भाग्यशाली मौका, भूल जाओ कि यह राक्षस जाति में था, भले ही यह मानव मार्शल कलाकारों के बीच दिखाई देता हो, आपके साथ तर्कपूर्ण बात करना भी असंभव था। जिसकी मुट्ठी बड़ी, जिसे लूट का हिस्सा मिल गया। बिना ताकत के क्षमा करें, कृपया एक तरफ जाएं और खेलें। ऐसा भी था कि इस थंडर एसेंस फ्रूट का टियर छह विशेषज्ञों के लिए ज्यादा उपयोग नहीं था, अन्यथा दोनों कुलों के पुराने साथी शांत कैसे बैठ सकते थे। लेकिन टियर पांच और उससे नीचे के मार्शल कलाकारों के लिए थंडर एसेंस फ्रूट बिल्कुल स्वर्ग विरोधी खजाना था। यह चीज सीधे तौर पर युद्धक ताकत बढ़ा सकती है। यहां तक कि मिहिर की धड़कनें भी इसके प्रति उत्तेजना से बढ़ रही थीं। क्या ये लोग अक्सर तुम लोगों को धमकाते हैं? मिहिर ने उत्सुकता से पूछा। यूशु ने गुस्से से कहा, हाँ, हमारा लोमड़ी कबीला और उनका इलाका सबसे करीब है और हमारी ताकत भी सबसे कमजोर है। वे ब्लैकविंड डेमोनिक वोल्व्स कबीले को चुनौती देने की हिम्मत नहीं करते हैं, इसलिए वे अक्सर हमें धमकाने आते हैं।
ऐसे ही हो। क्या वह एन जुआन या जो भी हो बहुत मजबूत है? एन एन जुआन एक मध्यचरण टियर पांच विशेषज्ञ है। भले ही यंग लॉर्ड की ताकत में काफी सुधार हुआ हो, फिर भी वह उसका मुकाबला नहीं कर सकती, यूशु ने कहा। दोनों लोग अभी बात कर रहे थे, तभी एक तेज और भयंकर आभा झिलमिलाते हुए आई। एक जवान और ठंडा आदमी सबके सामने आया। यंग भगवान, आप अंतः आ गए। जब बिंग ने किसी को आते देखा तो वह बहुत खुश होने से खुद को नहीं रोक सका। एन जुआन ने एन बिंग पर नजर डाली और भौहें चढ़ाते हुए कहा, आपको वास्तव में चोटें लगी हैं। एन बिंग रोने और समझाने में मदद नहीं कर सका। पता नहीं उस छोटी लोमड़ी यूशिन को किस तरह का भाग्यशाली मौका मिला। न केवल उसकी चोटें ठीक हो गई हैं, बल्कि उसकी ताकत भी कई गुना बढ़ गई है। जवान भाई, छोटे भाई का कोई मुकाबला नहीं है। ओह, एक जुआन ने इस समय केवल यूशिन को देखा। सचमुच उसकी शक्ति बहुत बढ़ गई। उम्मीद नहीं थी कि जो विद्वान तीन दिन के लिए बाहर गया हो, उसे नई नजर से देखा जाएगा। आप, यह छोटी लोमड़ी वास्तव में प्रारंभिक चरण टियर पांच को पहले ही पार कर चुकी है। एन जुआन को बहुत आश्चर्य हुआ, लेकिन उन्होंने अपनी बात पर वास्तव में कोई ध्यान नहीं दिया। इस बात को नजरअंदाज करते हुए कि यूशिन केवल प्रारंभिक चरण टियर पांच में थी, भले ही वह मध्य चरण टियर पांच पर थी, वह भी उसका मुकाबला नहीं कर रही थी। यूशिन ने भौहें सिकोड़कर कहा, एन जुआन, बहुत हो गया बकवास। चलो अब भी मुख्य विषय पर बात करते हैं। यह थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव आप लोगों को दिया जा सकता है, लेकिन मेरा कबीला थंडर एसेंस फ्रूट्स का पांचवां हिस्सा चाहता है। यूशिन के शब्द पहले से ही अविश्वसनीय रियायत दे रहे थे। इस थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव का सांप कबीले के क्षेत्र में केवल एक छोटा सा टुकड़ा था, लेकिन वे थंडर एसेंस फलों का केवल पांचवां हिस्सा चाहते थे। इसे भारी बोझ उठाने के लिए अपमान का घूंट पीना कहा जा सकता है। लेकिन जब मिहिर ने यूशिन की बातें सुनी तो उसने चुपके से अपना सिर हिला दिया। इस समय या तो व्यक्ति को भटक जाने दें या फिर खुद ही रफूचक्कर हो जाएं। ऐसे शब्द कहना निस्संदेह अपमान मांगना था। दरअसल एन जुआन ने यूशिन की बातें सुनी, वह तुरंत हंस पड़ा। वह हंसी तिरस्कार और उपहास से भरी हुई थी। एक पांचवा। निश्चित रूप से जब तक आप में इसे मेरे हाथों से छीनने की क्षमता है तो क्या होगा यदि यह सब आपको दे दिया जाए? या जब एन जुआन यहां तक बोला तो वह थोड़ा रुक गया। जब यूशिन ने सुना तब भी उसने सोचा कि एन जुआन शर्तें बताने की योजना बना रही थी और पूछने से खुद को नहीं रोक सकी या क्या। एक जुआन ने अचानक अपनी अभिव्यक्ति बदल दी और भद्दे ढंग से हंसते हुए कहा, या तुम आओ और मेरी रखैल बन जाओ। थंडर एसेंस फलों का यह पांचवां हिस्सा सगाई का उपहार होगा। जब यूशिन ने सुना तो उसका प्यारा शरीर गुस्से से कांपने से खुद को नहीं रोक सका। तुम तुम बेशर्म। केवल इस समय उसे पता चला कि एन जुआन ने उसे मूर्ख बनाया था। वह अब भी इसे कैसे सह सकती थी? वह अपना हाथ उठाकर एन जुआन से निपटने जा रही थी। अरे, अपनी क्षमता को ज्यादा आंकना, एक जुआन ने बहुत ही लापरवाही से यूशिन को वापस जाने पर मजबूर कर दिया। बढ़त हासिल करने, दूसरी हथेली से पीछा करने और यूशिन की ओर दबाव डालने में वह अक्षमय था। यूशिन ने शांति से हमले का सामना किया और फिर भी कुछ राउंड तक विरोध कर सका। उसका सिर कुछ देर पहले भी गर्म था। वह अब भी एन जुआन की जोड़ीदार कैसे हो सकती है?
आह! घबराहट में यूशिन चिल्लाया और पहले से ही एन जुआन की इस हथेली को सहन करने के लिए तैयार था। लेकिन ठीक इसी वक्त उसकी आँखों के सामने धुंधलापन छा गया। एक बड़ी और लंबी आकृति अचानक उसके सामने आ गई। टकराना। मिहिर और एन जुआन कई कदम पीछे गिर गए। जुआन का चेहरा उतर गया और उसने कहा, मानव। उसने यूशिन को बुरी नीयत से देखा और कहा, ईश्वर निषिद्ध दानव क्षेत्र में नियम यह है कि इंसानों को देखे जाने पर तुरंत मार दिया जाए। आपका लोमड़ी कबीला वास्तव में मनुष्यों को लेने का साहस करता है। क्या तुम्हें सचमुच अपने वंश के नष्ट हो जाने का डर नहीं है? यूशिन की अभिव्यक्ति बदल गई और वह बस बोलने ही वाली थी, लेकिन मेहर के हाथ के इशारे से उसे रोक दिया गया। वयस्क पुरुषों का एक समूह महिलाओं को धमकाता है। तुम लोगों में भी सचमुच हिम्मत है। यह थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव उनके क्षेत्र में है और आप सभी ने वास्तव में इसे खुले तौर पर जब्त कर लिया है। सचमुच बेशर्म, मिहिर ने आधी मुस्कान के साथ कहा। हम हमारे देव निषिद्ध दानव क्षेत्र के मामलों में हस्तक्षेप करने की आपकी बारी कब है? ताकतवर राजा बन जाता है। मेरी मुट्ठी बड़ी है, इसलिए मैं जो कहता हूँ वह स्वाभाविक रूप से लागू होता है। एक जुआन ने ठंडी मुस्कान के साथ कहा, क्या ऐसा है? तो फिर अगर मेरी मुट्ठी तुम्हारी मुट्ठी से बड़ी है तो क्या थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव का यह टुकड़ा मेरा है? मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा। एन जुआन ने मिहिर पर एक नापजोख भरी नजर डाली और ठंडी मुस्कान के साथ कहा, आप जैसे ही एक टियर चार इंसान के साथ। मिहिर ने अपना सिर हिलाया और कहा, एन, बिल्कुल मेरे जैसे लोगों के साथ। मिहिर, तुम उसके मुकाबले के नहीं हो। जल्दी से एक तरफ हटो। जब यूशिन ने मिहिर को आगे आते देखा तो उसने जल्दी से कहा। मिहिर ने तिरस्कारपूर्वक अपना हाथ लहराया और कहा, लड़ाई करना आदमी का मामला है। महिलाओं को साइड में जाकर देखना चाहिए। ये थंडर एसेंस फल, मैं इन्हें लेने के लिए कृत संकल्प हूं। उस समय मैं तुम सभी के साथ पांचवा हिस्सा बांट दूंगा। ये शब्द कहे गए बिना किसी आरक्षण के। एन जुआन और दूसरे के कानों में यह बस एक मजाक था। हाँ हाँ, आप डींगे हाँकते समय अपनी जीभ घुमाने से नहीं डरते। एक ठिगना सा छोटा सा टियर चार इंसान भी ऐसे शब्द बोलने की हिम्मत करता है। तुम्हें हिम्मत किसने दी? एन जुआन ने जोर से हंसते हुए कहा। हालांकि पहले मेहर की उसके साथ जो झड़प हुई थी वह बहुत भयंकर थी, वह केवल उसकी क्षणिक लापरवाही थी। इसके अलावा उसने अभी तक ज्यादा ताकत का इस्तेमाल नहीं किया था। अगर मिहिर को लगता था कि उसमें उसे ऐसे ही चुनौती देने की योग्यता है तो सचमुच मिहिर को नहीं पता था कि मृत्यु शब्द कैसे लिखा गया है। हाँ हाँ हाँ, यह जोकर कहाँ से आया? वास्तव में यंग लॉर्ड को चुनौती देने का साहस करने के लिए। वह वास्तव में शिकायत कर रहा है कि वह बहुत लंबे समय तक जीवित रहा। क्या मनुष्य इतने मूर्ख हैं? इस तरह का दिमाग वह टियर चार तक कैसे विकसित हुआ? मानव, हम बहुत डरे हुए हैं। ये थंडर एसेंस फ्रूट्स, आप ये सब ले लीजिए। सुनिश्चित करें कि हमारे साथ विनम्र न रहें। मुझे मत मारो, मुझे मत मारो। हाँ हाँ हाँ। मिहिर की बात पर हंसी की लहर दौड़ गई। उनकी नजर में मिहिर यहां सिर्फ मजाक करने आया था। टियर चार मार्शल कलाकार संभवतः यंग लॉर्ड को कैसे हरा सकते हैं?
इस तरह के उपहास के प्रति मिहिर ने स्वाभाविक रूप से इसे दिल पर नहीं लिया। उसने बस एन जुआन पर अपनी उंगली रख दी। उस तरह का तिरस्कार पूरी तरह उजागर हो गया। जुआन की अभिव्यक्ति गहरी हो गई। यदि आप स्वयं मौत को दावत दे रहे हैं तो मुझे दोषी नहीं ठहराया जा सकता। डार्क शैडो थंडर किल। एक जुआन ने अपना हाथ बढ़ाया और इशारा किया। बिजली और गड़गड़ाहट की भयावह शक्ति ने तुरंत पूरी जगह को अपनी चपेट में ले लिया और मिहिर इस बिजली क्षेत्र के मध्य में स्थित था। शुरुआती चाल के रूप में डार्क शैडो थंडर किल। ऐसा लगता है कि यंग लॉर्ड वास्तव में इस व्यक्ति से क्रोधित था। हे हे, यह आदमी वास्तव में एक मजाक है। वह नहीं जानता कि यंग लॉर्ड को क्रोधित करना कितनी भयानक बात है। टस्क टस्क अब देखने को कुछ नहीं है। एक बार जब डार्क शैडो थंडर किल जारी हो जाता है तो यह व्यक्ति निश्चित रूप से मर जाता है। इस भयानक बिजली क्षेत्र का सामना करते हुए मिहिर बेखबर लग रहा था। उसकी आभा अचानक प्रस्फुटित हो गई और सीधे चौथे स्तर के सोल सागर के शिखर तक पहुंच गई। एक छोटा सा पड़ाव पार करते हुए मिहिर की आभा बिल्कुल अलग हो गई। वे डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले के लोग जो पहले भी मिहिर का मजाक उड़ा रहे थे, इस समय उनके मुंह खुले हुए थे। मिहिर की वर्तमान आभा वास्तव में एन जुआन से थोड़ी भी कमतर नहीं थी। ड्रैगन जाति का उत्पीड़न। यह यह ड्रैगन जाति का अत्याचार है। क्या यह हो सकता है कि यह बव्वा ड्रैगन जाति की संतान है? ड्रैगन जाति के वंश से संबंधित उस दमनकारी शक्ति को महसूस करते हुए एन बिंग ने अचानक चिल्लाया। इस वर्तमान क्षण में मिहिर ने अपने शरीर में ड्रैगन रेस रक्तरेखा का पूरी तरह से प्रदर्शन किया। डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले के लोग जिनकी ताकत थोड़ी कमजोर थी, वास्तव में विरोध नहीं कर सके और झुक गए। राक्षस जाति का पदानुक्रम कठोर था। इस तरह के खूनी उत्पीड़न का विरोध करने में कोई भी असमर्थ था। एन बिंग को कहने की आवश्यकता के बिना एन जुआन ने स्वाभाविक रूप से इसे बहुत पहले ही समझ लिया था। मिहिर द्वारा छोड़ा गया ड्रैगन दबाव वास्तव में उसके शरीर में राक्षसी सार को नियंत्रण से बाहर होने का एहसास करा रहा था। यदि उसकी ताकत मिहिर से कहीं अधिक न होती तो शायद वह इस समय दूसरों का अनुसरण करता और झुक जाता। यह बिल्कुल शुद्धतम ड्रैगन रेस वंशावली थी। अन्यथा यह संभवतः उसके राक्षसी सार को नियंत्रण खोने के कगार पर कैसे पहुंचा सकता है? क्या यह बव्वा सचमुच ड्रैगन जाति की संतान हो सकता है? लेकिन इस लड़के पर ऊपर से नीचे तक राक्षस का कोई निशान नहीं था। यह दृश्य देखकर यूशु का छोटा चेहरा उत्तेजना से लाल हो गया था। यह पूरी तरह पके लाल छोटे सेब जैसा था। पता चला कि बिग ब्रदर मिहिर बहुत अविश्वसनीय है। उस समय जब वह हमसे लड़ा था तो उसने ड्रैगन का सारा दबाव बिल्कुल भी नहीं छोड़ा था। अन्यथा हमें उसके सामने आक्रमण करने का मौका नहीं मिलता, यूशु ने उत्तेजित होकर कहा। उधर यू लेंग भी सदमे से स्तब्ध था। अब उसे पता चला कि मिहिर की ताकत कितनी महान थी। बस ड्रैगन का यह दबाव अपनी ताकत से राक्षसी बिल्कुल भी विरोध करने के विचार को जन्म नहीं दे सका। यह मिहिर, क्या वह इंसान है या राक्षस? यूशिन ने भी अनजाने में उसकी आंखों पर सवाल उठाना शुरू कर दिया। मिहिर ने जो ड्रैगन दबाव प्रदर्शित किया वह बहुत शुद्ध था। यदि ड्रैगन का यह दबाव लोमड़ी कबीले की ओर जारी किया जाता तो वे इसे बिल्कुल भी झेल नहीं पाते। यह बात उन डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक पर एक नजर डालने से ही पता चल जाएगी। मिहिर ने एन जुआन को उदासीनता से देखा और कहा, आपने अभी कहा था कि जिसकी मुट्ठी बड़ी होती है वह कॉल करता है, तो फिर आइए नापें कि किसकी मुट्ठी बड़ी है।
ज्वाला आंदोलन सच्चा ड्रैगन नरसंहार। जिस क्षण मिहिर ने हमला किया, यह उसका सबसे मज़बूत हमला था। जुआन की अभिव्यक्ति अवर्णनीय रूप से खराब थी। मिहिर को आगे बढ़ता देख उसने भी बिना किसी हिचकिचाहट के हमला कर दिया। डार्क शैडो थंडर किल। मेरे लिए दबाव। एक जुआन दहाड़ उठा। बिजली चमकी और इस क्षेत्र में गड़गड़ाहट की गड़गड़ाहट हुई, जिसका सामना उग्रलाल विशाल अजगर मिहिर से हुआ। सिवाय इसके की भयंकर और तेज दिखने वाली बिजली मिहिर के लाल अजगर को बिल्कुल भी हिला नहीं सकी। गड़गड़ाहट। एक बड़ी गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनाई दी। पिटाई से गंभीर चोटों के कारण जुआन को सीधे तौर पर खून की उल्टियाँ हुई। युवा भगवान, यंग लॉर्ड, क्या आप ठीक हैं? एक चाल समाप्त होने के बाद मिहिर के शरीर पर ड्रैगन का दबाव भी बढ़ गया, इससे पहले कि वे डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक ठीक हो पाते। एक हमले में एन जुआन पहले से ही गंभीर रूप से घायल हो गया था और अब और लड़ने में असमर्थ था। उसने जिन आँखों से मिहिर को देखा उनमें नफरत और डर भरा था। इस मानव टियर चार मार्शल कलाकार ने वास्तव में उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया। अब क्या मैं इस थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव का अधिग्रहण कर सकता हूँ? मिहिर ने लापरवाही से कहा। मिहिर को देखते हुए एन जुआन के मन में भी मरने का दिला गया। इस बार यह वास्तव में केवल चावल खोने के लिए एक चिकन चुराने की कोशिश कर रहा था। न केवल वह थंडर एसेंस फ्रूट हासिल नहीं कर सका, बल्कि गंभीर रूप से घायल होने तक उसे पीटा भी गया। एक जुआन ने दांत पीसकर कहा, अपने आप को निर्दयी समझो। चल डर। बिल्कुल नहीं। तुम लोग नहीं जा सकते। यूशिन उन्हें रोकने ही वाला था, लेकिन मिहिर ने उसे रोक दिया। एन बिंग की सहायता से एन जुआन और बाकी लोग अपने पैरों के बीच पूंछ दबाकर भाग गए। यूशिन ने गुस्से में अपने पैर पटक दिए और अनिच्छा से कहा, आप बमुश्किल एन जुआन को तब तक पीट पाए जब तक कि वह गंभीर रूप से घायल नहीं हो गया। आप उसे आसानी से कैसे जाने दे सकते हैं? मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, हालाँकि यह थंडर एसेंस फ्रूट टियर छह विशेषज्ञों के लिए बहुत उपयोगी नहीं है, लेकिन यह बिल्कुल एक दुर्लभ खजाना है। क्या आपको लगता है कि एन जुआन के रहते हुए उनके पुराने पूर्वज इस घटना पर ध्यान नहीं देंगे? केवल गंभीर चोटों के साथ एन जुआन को पीटना ठीक है। लेकिन यदि आप उसे मारना चाहते हैं तो जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले को सांप कबीले के पुराने पूर्वज का क्रोध प्राप्त करना होगा। क्या आप लोग इसे प्राप्त करें? मिहिर ने लंबे समय से देखा था कि इस एज्योर पर्वतीय क्षेत्र के टियर छह पुराने पूर्वजों की ताकत लगभग समान थी और एक दूसरे से सावधान थे। यही कारण है कि वे जूनियरों को जाने और आपस में भिड़ने देने पर मौन रूप से सहमत हो गए। हालाँकि यू हुआन की ताकत थोड़ी कमज़ोर थी, लेकिन निश्चित रूप से उसके पास अपना तुरुप का इक्का भी था। एक जुआन की ताकत बुरी नहीं थी। नाग कुल के पुराने पूर्वज अवश्य ही उन्हें बहुत ऊँचा मानते थे। यदि उन्होंने वास्तव में एन जुआन को मार डाला तो सांप कबीले के पुराने पूर्वज ने निश्चित रूप से उसका सिर उड़ा दिया होगा। उस समय दो कुलों के बीच लड़ाई से एज्योर पर्वतीय क्षेत्र का संतुलन टूट जाएगा। जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले के लिए जीतना संभवतः बहुत कठिन था और उन्हें नष्ट होने का खतरा हो सकता था। यह मिहिर की बातें सुनकर यूशिन अचंभित हुए बिना नहीं रह सका।
जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीला वर्तमान में अपने अंतिम पड़ाव पर था। वे नागवंश के पुराने पूर्वज का क्रोध कैसे सह सकते थे? यदि आप एन जुआन को मारना चाहते हैं तो आपको अपनी ताकत को मजबूत बनाना होगा। इन थंडर एसेंस फलों के साथ इस बात से क्यों चिंतित हो कि आप भविष्य में एन जुआन की बराबरी नहीं कर पाएंगे? उस आदमी से डरने की कोई बात नहीं है, मिहिर ने शांत भाव से कहा। यह सुनने के बाद ही यूशिन की चिंता खुशी में बदल गई और उसने खुशी से कहा, मिस्टर ये ठीक है, यह फलों का बगीचा अब आपका है। क्या ऐसा हो सकता है कि आप सचमुच हमारे पास पांच बटा पांचवा हिस्सा देने जा रहे हैं? यह बिल्कुल है, मिहिर बिना किसी हिचकिचाहट के सहमत हो गया। सकारात्मक उत्तर पाकर यूशिन के संयम के साथ वह भी लगभग उछल पड़ी। हालांकि वह एक युवा स्वामी की पहचान को बनाए रखने के लिए थोड़ा पीछे हट गई, लेकिन चेहरे पर उत्साह की भावनाएं लिखी हुई थीं। यह बहुत अच्छा है। बिग ब्रदर मिहिर सचमुच बहुत अच्छे इंसान हैं। यूशु को इतनी परवाह नहीं हुई और उसने सीधे मिहिर की बाह पकड़ ली और झूलने लगी। यह थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव छोटा नहीं था। पांचवा हिस्सा भी कोई छोटी संख्या नहीं थी। इन थंडर एसेंस फलों के साथ लोमड़ी कबीले की ताकत में निश्चित रूप से पर्याप्त वृद्धि होगी। यूशिन जैसे लोग थोड़े समय के भीतर एन जुआन से भी आगे निकलने में सक्षम हो सकते हैं। यहां तक कि बर्फ से ठंडी यूलिंग के चेहरे पर भी इस समय एक कृतज्ञतापूर्ण मुस्कान लटकी हुई थी। बहुत बढ़िया। इन थंडर एसेंस फलों के पकने में अभी भी अधिकतम एक महीना बाकी है। उस समय देखें कि कौन अब भी हमारे लोमड़ी कबीले को धमकाने की हिम्मत करता है, यूशिन ने उत्तेजित होकर कहा। लेकिन मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, एक महीना बहुत लंबा। क्या तुम्हें लगता है कि सांपों का वंश हमें यहां एक महीने तक शांति से इंतजार करने देगा? यूशिन का दिल धड़क उठा। आप कह रहे हैं यदि वे थंडर एसेंस फल प्राप्त नहीं कर सकते हैं तो वे संभवतः हमें यहां थंडर एसेंस फलों के परिपक्व होने की प्रतीक्षा करते हुए कैसे देख सकते हैं? एक बार जब वे कबीले में लौट आएंगे तो वे निश्चित रूप से इस खबर को फैला देंगे। उस समय लोमड़ी कबीला सभी के लिए निशाना बन जाएगा, मिहिर ने कहा। तब फिर क्या करें? टियर छह दानव जातियों में मेरा लोमड़ी कबीला सबसे कमजोर अस्तित्व है। हम अन्य राक्षस जातियों को हरा ही नहीं सकते। अगर अगर ब्लैकविंड राक्षसी भेड़ियों को यह जानकारी मिल जाए। यूशिन ने सोचना जारी रखने की हिम्मत नहीं की। मिहिर के निष्कर्षों के अनुसार लोमड़ी कबीला बेहद खतरनाक स्थिति में था। शुरू में लगा कि उन्होंने कोई खजाना उठाया है। क्या पता था कि पलक झपकते ही वह गर्म आलू बन गया। कभी कभी खजाना प्राप्त करना एक बड़ा भाग्यशाली मौका होता था और इसके कारण कोई व्यक्ति एक ही बार में स्वर्ग तक पहुंच सकता था। हालांकि अगर किसी के पास इन खजानों की रक्षा करने के लिए पर्याप्त ताकत नहीं है तो यह मुसीबत को आकर्षित करेगा, यहां तक कि एक घातक आपदा को भी। हे हे सरल, जब तक आप इन थंडर एसेंस फलों को दूसरों के आने से पहले काटते हैं तब तक यही चलेगा। मिहिर बिल्कुल बेपरवाह था, जैसे वह कोई मामूली और सामान्य बात कर रहा हो। सिवाय इसके कि यूशिन यह समझने में असमर्थ था, अभी कटाई करें, लेकिन ये थंडर एसेंस फल अभी तक परिपक्व नहीं हुए हैं। प्रभाव परिपक्व अवधि का दस परसेंट भी नहीं है। इतना कमजोर असर, इसे खाने और न खाने में भी कोई खास फर्क नहीं था। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, पका नहीं है, हम इसे पका सकते हैं।
जाओ, मेरे पीछे कबीले में वापस आओ। यूशिन ने गहरा संदेह किया और मिहिर के पीछे कबीले में वापस चला गया। हालाँकि वह जिज्ञासा से भरी थी, मिहिर बात नहीं कर रहा था, उसने भी समझदारी से नहीं पूछा। डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले क्षेत्र में एन जुआन का रंग घातक सफ़ेद था, लेकिन हर तरफ़ अनिच्छा और क्रोध लिखा हुआ था। एन बिंग, मेरे लिए थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव की खबर फैलाओ। अभी तुरंत तुरंत। याद रखें, आपको वुल्फ फैन को अवश्य बताना चाहिए। एन जुआन ने गुस्से से कहा। यह वुल्फ फैन को बताएँ और हमें एक भी थंडर एसेंस फल नहीं मिलेगा, एन बिंग ने झिझकते हुए कहा। हम क्या आपको लगता है कि हम उन्हें अब प्राप्त कर सकते हैं? मुझे वास्तव में उम्मीद नहीं थी कि उस लड़के के पास वास्तव में इतनी शुद्ध ड्रैगन रेस वंशावली है। यदि ऐसा नहीं होता तो मैं उनसे कैसे पराजित हो सकता था? एक जुआन ने दांत पीसते हुए कहा। वास्तव में मिहिर ने केवल रक्तधारा की शक्ति के दमन पर भरोसा करके एन जुआन को दोषरहित तरीके से हराया। हालाँकि Mihir origin spirit nine transformation पर भरोसा करके अस्थायी रूप से चौथे स्तर के सोलसी में सफलता प्राप्त कर सकता था, लेकिन मध्यचरण टियर चार एन जुआन को हराना चाहता था, फिर भी इसमें थोड़ी कमी थी। यह बोलते हुए एन बिंग को उदास महसूस हुआ। हालाँकि वह बाकियों से थोड़ा बेहतर था, फिर भी वह ज़्यादा बेहतर नहीं था। पहले मिहिर के ड्रैगन रेस उत्पीड़न के तहत वह पहले से ही व्यावहारिक रूप से आधे घुटने टेकने की स्थिति में था। केवल उसकी ताकत ही ड्रैगन जाति के उत्पीड़न को मुश्किल से झेल सकी। यंग लॉर्ड, अगर यह वास्तव में नहीं किया जा सकता है तो बेहतर होगा कि हम पुराने पूर्वज को बाहर आने के लिए आमंत्रित करें, एन बिंग ने कहा। एक जुआन की अभिव्यक्ति बदल गई और उसने डांटा, इस मामले का अब और उल्लेख मत करो। क्या आप एज्योर पर्वतीय क्षेत्र को एक महान युद्ध में झोंकना चाहते हैं? अभी जाओ और थंडर एसेंस फलों के बारे में खबर फैलाओ। एन बिंग के चले जाने के बाद एक आकृति धीरे धीरे अंधेरे से बाहर निकली। क्षमा करें, पुराने पूर्वज। जुआनेर अक्षम था। एन जुआन को इस आगमन से कोई आश्चर्य नहीं हुआ। यह व्यक्ति डार्क शैडो लाइटनिंग स्नेक कबीले का पुराना पूर्वज एन रोंग था। उस लड़के की ताकत वास्तव में कुछ हद तक उम्मीदों से अधिक थी। वास्तव में उसके पास बेहद शुद्ध ड्रैगन रेस वंशावली है। मैं तब ज़्यादा दूर नहीं था। इस मामले का दोष आप पर नहीं डाला जा सकता, एन रोंग ने शांति से कहा। एन जुआन ने एन रोंग को देखने के लिए अपना सिर उठाया जो बोलना चाहता था लेकिन रुक गया। आप जो कुछ भी पूछना चाहते हैं, बस पूछ लें, एन रोंग ने कहा। इंसानों को पनाह देने वाला लोमड़ी कबीला, क्या हम इसे उन्हें खत्म करने के बहाने के रूप में इस्तेमाल नहीं कर सकते? पुराने पूर्वज की ताकत के साथ यू हुआन का कोई मुकाबला नहीं होना चाहिए। दरअसल एन जुआन भी बहुत हैरान थी। उनका अपना पुराना पूर्वज वहाँ मौजूद था लेकिन उसने कोई कार्रवाई क्यों नहीं की? हुहू टियर छह दानव कबीला बनने में सक्षम होने के लिए कौन सा पुशोवर होगा? यह सच है कि मेरी ताकत यूहुआन से अधिक मज़बूत है। लेकिन लोमड़ी कबीले के पास निश्चित रूप से छिपे हुए कार्ड हैं जिनके बारे में हम नहीं जानते हैं। जब तक यह अंतिम उपाय न हो, हम कोई कदम नहीं उठाएँगे, एन रोम ने मुस्कुराते हुए कहा। जुआन की निगाहें बदल गईं और उसने एक आशंकित अभिव्यक्ति प्रकट की। स्वाभाविक रूप से नागवंश के पास अपने स्वयं के छिपे हुए कार्ड भी थे।
लेकिन पुराने पूर्वज को भी सावधान करने में सक्षम होने के लिए ऐसा लगता है कि प्रत्येक टियर छह दानव कबीले को कम नहीं आंका जाना चाहिए। मिहिर के जनजाति में लौटने के बाद उसने कबीले के कई उच्चस्तरीय ओझाओं से मुलाकात की। अपने स्थानों से बाहर आकर उन्होंने एकांतवास प्रारंभ कर दिया। उस शाम मिहिर एकांतवास से बाहर चला गया। प्रवेश द्वार पर पहले से ही लोगों का एक बड़ा समूह खचाखच भरा हुआ था। मिहिर को बाहर आते देख यूशिन आगे बढ़ी और घबराते हुए पूछा, कैसा है? मिहिर ने उसे एक बड़ा बैग दिया और मुस्कुराते हुए कहा, बेशक यह सफल हुआ। इस चीज को जिंगयान पाउडर कहा जाता है। इसे पानी में घोलें, फिर इसे थंडर एसेंस फलों के पेड़ों की जड़ों पर छिड़के। यूशिन की अभिव्यक्ति सख्त हो गई और उसने यूलिंग से कहा, मिस्टर ये के शब्द सुने। अभी इसे संभालने के लिए लोगों को लाओ। हाँ, यूलिंग ने आदेश प्राप्त किया और चला गया। आओ थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव चलें। यह मोटे तौर पर कल सुबह किया जाना चाहिए, मिहिर ने कहा। काम करते समय यूलिंग अभी भी बहुत सक्षम और अनुभवी था। बहुत जल्द उसने थंडर एसेंस वाले सभी फलों के पेड़ों को पानी देना समाप्त कर दिया। ठीक है, सभी ने एक दिन मेहनत की है। आप सभी लोग आराम करें। कल सुबह हम परिणाम देखेंगे, मिहिर ने कहा। अगली सुबह गड़गड़ाहट और बिजली की वह शक्ति इतनी भयावह थी कि इससे लोगों को दम घुटने लगा, जिससे सभी जाग गए। हे भगवान, यह कैसे संभव है? रात भर में ये थंडर एसेंस फल वास्तव में परिपक्व हो गए। बहुत अकल्पनीय। मिस्टर ये वास्तव में भगवान तुल्य हैं। वास्तव में किसी सड़ी हुई चीज को किसी जादुई चीज में बदलने में सक्षम होने के लिए। यूशु खुशी से उछल पड़ा। बड़े भाई मिहिर, आप सचमुच बहुत अविश्वसनीय हैं। जिंगयान पाउडर जो भी हो, मैं कोई रहस्यमय पहलू नहीं समझ सका, लेकिन वास्तव में इसने इतना अकल्पनीय प्रभाव उत्पन्न किया। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, यह सबसे निचले दर्जे का जिंगयान पाउडर है। यदि सामग्री पर्याप्त थी तो इन थंडर एसेंस फलों को तुरंत पकाना असंभव भी नहीं है। लेकिन दुख की बात है कि शर्तें सीमित थीं। इस जिंगयान पाउडर का ग्रेड अभी भी थोड़ा कम था। थंडर एसेंस फल त्वरण के माध्यम से परिपक्व हो गए हैं, फिर भी वे लगभग दस परसेंट प्रभाव खो देंगे। एक कीमियागर के रूप में यह साल दर साल इन स्पिरिट दवाओं के संपर्क में आ रहा था। थंडर एसेंस फ्रूट के बारे में भूल जाइए, यहां तक कि उन टियर आठ, टियर नौ स्पिरिट दवाओं के बारे में भी मिहिर के पास उनकी परिपक्वता में तेजी लाने के तरीके थे। लेकिन मौजूदा हालात में इस कदम को हासिल कर पाना पहले से ही बेहद आसान नहीं था। मैं यह कल्पना करने की हिम्मत भी नहीं कर सकता कि ये थंडर एसेंस फल वास्तव में रात भर में पक सकते हैं। यह बस एक ऐसी क्षमता है जिसे देवता और शैतान भी नहीं समझ सकते। कुछ मामूली खामियां, मिस्टर ये को इसे दिल पर लेने की जरूरत नहीं है। वैसे यूशिन बहुत पहले ही चकित हो चुका था। उसकी आंखों के सामने जो दृश्य घटित हुआ वह सचमुच बहुत चमत्कारी था। जहां तक दस परसेंट नुकसान की बात है तो उसे इसकी बिल्कुल भी परवाह नहीं थी। इतने सारे थंडर एसेंस फल उस नुकसान की भरपाई के लिए पर्याप्त थे। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, देखना बंद करो। सभी लोग अंदर जाएं और थंडर एसेंस फलों की कटाई करें। थंडर एसेंस फ्रूट ग्रो का यह विस्तार छोटा नहीं है। थंडर एसेंस फलों का पांचवां हिस्सा आप सभी के उपयोग के लिए पर्याप्त होना चाहिए। थोड़ा तेज चलो। मुझे लगता है कि रास्ते में पहले से ही लोग मौजूद हैं।
यूशिन ने सिर हिलाया और कहा, बहुत बहुत धन्यवाद, मिस्टर ये। इन थंडर एसेंस फलों का जेड फेस्ट फेरी फॉक्स कबीले के प्रति जो आकर्षण था वह वास्तव में बहुत बढ़िया था। उनकी युद्ध शक्ति मूल रूप से कमज़ोर पक्ष की ओर झुकी हुई थी। ये थंडर एसेंस फल उनके लिए मज़बूत बनने का एक अवसर थे। मिहिर ने थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव में भी प्रवेश किया, लेकिन तुरंत थंडर एसेंस फ्रूट्स की कटाई नहीं की। इससे पहले मिहिर ने पहले ही थंडर एसेंस फलों का अनुमान लगा लिया था। एक थंडर एसेंस फ्रूट ट्री में लगभग सौ थंडर एसेंस फल होते थे। इस थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव में लगभग सौ से अधिक थंडर एसेंस फ्रूट ट्री थे। उन्हें जोड़ने पर लगभग दस हज़ार दो से तीन सौ थंडर एसेंस फल थे। पांचवा भाग बांटकर लोमड़ी कबीले को देते हुए मिहिर के पास स्वयं लगभग दस हज़ार की मात्रा थी। दरअसल मिहिर को इतने सारे थंडर एसेंस फ्रूट्स की ज़रूरत नहीं थी। जब थंडर एसेंस फलों को परिष्कृत करना शुरू किया जाता है तो कोई वास्तव में उत्कृष्ट प्रभाव प्राप्त कर सकता है और गड़गड़ाहट और बिजली की शक्ति को तेज़ी से बढ़ा सकता है। लेकिन बहुत अधिक सेवन से प्रभाव बहुत कम हो जाएँगे, यहाँ तक कि पीछे तक वस्तुतः कोई प्रभाव नहीं होगा। मिहिर के अनुमान के अनुसार वह अकेले लगभग तीन हज़ार थंडर एसेंस फलों का शोधन कर रहा था। लेकिन मिहिर को इन सब की ज़्यादा चिंता नहीं थी। वह उपवन के चारों ओर टहलने लगा, लगातार सभी दिशाओं में देखने लगा, जैसे कि वह कुछ खोज रहा हो। उपवन बड़ा नहीं था। मिहिर ने एक बार बहुत तेज़ी से लूप किया, लेकिन उसकी भौहें सिकुड़ने लगी, क्या ऐसा हो सकता है कि मेरा अनुमान गलत था? इस थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव की उपस्थिति महज एक संयोग थी। असंभव। इन थंडर एसेंस फलों की गुणवत्ता काफ़ी अच्छी है। पास में ही कोई वज्रगुण वाला खजाना होगा। मिहिर ने हार नहीं मानी, वह फिर से बगीचे में टहलने लगा। लेकिन कई बार चक्कर लगाने के बाद भी मिहिर का कोई पता नहीं चला। जैसे ही वह लगभग हार मान रहा था, उसने अचानक अपनी आँखों के कोने से एक अगोचर थंडर एसेंस फ्रूट ट्री की झलक देखी। वह थंडर एसेंस फ्रूट ट्री बिल्कुल अन्य पेड़ों जैसा ही था और उसमें कोई अंतर नहीं दिख रहा था। लेकिन अभी अभी मिहिर ने गलती से देखा कि उस थंडर एसेंस फ्रूट ट्री पर एक छोटा सा फूल उग आया है। छोटा फूल बड़ा नहीं था। यदि कोई ध्यान से नहीं देखता तो उसे बिल्कुल भी ध्यान नहीं आता। बात बस इतनी सी थी कि पेड़ की शाखा पर लगा यह छोटा सा फूल बहुत बेमिल लग रहा था। लेकिन यह सामंजस्यपूर्ण नहीं होने से मिहिर को कोई आपत्ति नहीं थी, क्योंकि मिहिर की स्वर्ग और पृथ्वी के आध्यात्मिक रूपों के प्रति समझ के साथ यह छोटा सा फूल अपने आप में पर्याप्त था। मिहिर के मुँह के कोनों पर मुस्कुराहट का एक संकेत चमक गया और वह खुद से बुदबुदाया, कुहू, मैं लगभग तुम्हें मूर्ख बना रहा हूँ। उम्मीद नहीं थी कि थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव का यह हिस्सा वास्तव में एक ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट वुड से उत्प्रेरित और निर्मित हुआ था। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि इसमें ऐसी गुणवत्ता है। आपका भेष सचमुच निष्कलंक था, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना भेष बदलते हैं, इस मूल चुंबकत्व आत्मा फूल को छुपाया नहीं जा सकता, क्योंकि यही आपके जीवन का सार निहित है। इस समय मिहिर आश्चर्यचकित और सुखद आश्चर्यचकित था। उन्होंने लंबे समय से अनुमान लगाया था कि थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव के इस हिस्से में निश्चित रूप से थंडर विशेषता का खजाना था, लेकिन उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि यह खजाना असल में ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट वुड है। उत्पत्ति चुंबकत्व आत्मा लकड़ी एक वज्र विशेषता सर्वोच्च खजाना थी। एक मार्शल कलाकार द्वारा इसे परिष्कृत करने के बाद न केवल उनके पास गड़गड़ाहट और बिजली की शक्ति हो सकती है, बल्कि वे मूल चुंबकत्व आत्मा लकड़ी के विकास के साथ भी विकसित हो सकते हैं।
यह मूल चुंबकत्व आत्मा लकड़ी दुनिया की सभी भ्रष्ट और दुष्ट चीजों का दोष थी। मूल चुंबकत्व आत्मा लकड़ी को धारण करते हुए सौ बुराइयां आक्रमण नहीं कर सकी। इतना खजाना की मिहिर भी द्रवित होने से खुद को नहीं रोक सका। यह मूल चुंबकत्व आत्मा लकड़ी एक मानसिक चीज थी। जब मिहिर धीरे धीरे पास आया तो उस थंडर एसेंस फ्रूट ट्री से लकड़ी का एक टुकड़ा अलग हो गया और बहुत दूर जा गिरा। मिहिर बहुत पहले से तैयार था। वह उसे भागने का मौका कैसे दे सकता था? एकदम से मिहिर की उंगली हल्की सी हिली। आग की लपटों ने तुरंत ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट वुड को घेर लिया। वह बिल्कुल क्लींजिंग सैंडल फ्लेम लोटस का मूल शरीर था। मिहिर के श्रमसाध्य पालन पोषण के तहत क्लींजिंग सैंडल सेक्रेड फ्लेम पहले से ही असीम रूप से टियर पांच के करीब पहुंच गया था। इसकी शक्ति अतीत की तुलना में और भी कम थी। ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट वुड को सबसे ज्यादा डर आग से था। अब जब मिहिर की सार अग्नि बाहर आ गई तो मूल चुंबकत्व आत्मा लकड़ी तुरंत वहीं जम गई, यहां तक कि हिलने की भी हिम्मत नहीं हुई। एक का था। उसे सबसे अधिक डर आग से लगता था। मिहिर की सार अग्नि की तो बात ही छोड़ दें। मिहिर ने कोई संकोच नहीं किया। मूल चुंबकत्व आत्मा लकड़ी को सीमित करने के लिए सार अग्नि का उपयोग करते हुए उन्होंने सीधे परिष्कृत करना शुरू कर दिया। इस मूल चुंबकत्व आत्मा लकड़ी का पद ऊंचा नहीं था। यह महज एक टियर पांच वस्तु थी। यह भी सौभाग्य की बात थी कि ऐसा हुआ कि उन टियर छह पुराने राक्षसों को हिलाया नहीं गया। यदि यह मूल चुंबकत्व स्पिरिट वुड थोड़ा और परिपक्व हो जाता तो उत्प्रेरित थंडर एसेंस रूट्स शायद अब उतने सरल नहीं होते। यदि उन टियर छह पुराने राक्षसों को भी स्थानांतरित कर दिया गया तो स्वाभाविक रूप से इसका मिहिर से कोई लेना देना नहीं रह गया। लगभग दो घंटे बाद मिहिर ने अंतः ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट वुड का शोधन पूरा कर लिया। शोधन की प्रक्रिया के दौरान मिहिर को जबरदस्त लाभ भी प्राप्त हुआ। सबसे सीधी प्रतिक्रिया तुरंत एक छोटे से दायरे को तोड़ना, तीसरे स्तर के सोल सागर के शिखर पर पहुंचना था। बस एक और कदम और मिहिर मध्यचरण सोलसी तक पहुंच सकता है। मिहिर के टूटने से जो हंगामा हुआ वह स्वाभाविक रूप से छोटा नहीं होगा। यूशिन ने नहीं सोचा था कि मिहिर वास्तव में यहां से टूट जाएगा। अपने कुल के लोगों द्वारा मिहिर को परेशान करने के डर से उसने आदेश दिया कि लोगों को मिहिर के पास जाने और उसे परेशान करने की बिल्कुल भी अनुमति नहीं है। जब तक मिहिर ने ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट बोर्ड का शोधन पूरा नहीं कर लिया, उसके बाद ही यूशिन नमस्ते कहने के लिए उसके पास गया। मिस्टर ये को सफल होने के लिए बधाई। मिस्टर ये वास्तव में एक साधना प्रतिभा है। बस कितना समय हो गया है और आप वास्तव में पहले ही तीसरे स्तर के सोल सागर में प्रवेश कर चुके हैं। जिस समय वह बधाई दे रही थी, यूशिन भी भावनाओं के उतार चढ़ाव से अभिभूत थी। यह मत देखो कि यूशिन की उम्र कितनी अधिक नहीं लगती। दरअसल वह पहले से ही सौ साल से अधिक उम्र की थी। बात सिर्फ इतनी थी कि राक्षस जाति में उसकी आयु अधिक नहीं मानी जाती थी। लेकिन मिहिर एक सच्चा किशोर था। इस तरह की सुधार गति ने वास्तव में लोगों को शर्म से पसीना बहा दिया। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, ओह, बस एक छोटी सी सीमा, उतनी गिनती नहीं है। क्या थंडर एसेंस फल काटे गए सभी फल खत्म हो गए हैं?
यूशिन ने सिर हिलाया और कहा, पहले मैंने देखा था कि मिस्टर ये यहाँ से गुजर रहे थे, इसलिए मैंने उन्हें यहाँ इकट्ठा होने के लिए नहीं आने दिया। अन्य स्थानों के थंडर एसेंस फलों की कटाई पहले ही पूरी हो चुकी है। जब वह बात कर रही थी, यूशिन ने मिहिर को एक स्टोरेज रिंग दी। मिस्टर ये ये आपके थंडर एसेंस फल हैं। कुल दस हज़ार हैं। कृपया जांचें। मिहिर भी विनम्र नहीं था, उसने सीधे स्टोरेज रिंग प्राप्त की और कहा, ठीक है। मैं मौके पर ही थंडर एसेंस फ्रूट्स को परिष्कृत करने जा रहा हूँ। आप मेरी रक्षा करने में सहायता करें। यूशिन ने मिहिर पर कुछ हद तक आश्चर्य भरी नज़र डाली, लेकिन अपना सिर हिलाया और कुछ नहीं कहा। ऐसा वज्र विशेषता खजाना, जिसने भी देखा, वह भी प्रत्यक्ष रूप से परिष्कृत होने से नहीं रह सकेगा। मिहिर का आचरण भी तर्कसंगत था। दरअसल, मिहिर द्वारा ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट वुड को परिष्कृत करने के बाद, उसके शरीर के भीतर इन थंडर एसेंस फलों की गड़गड़ाहट और बिजली की शक्ति में वृद्धि पहले से ही बहुत सीमित थी। यूशिन के सामने उसने परिष्कृत होने का जो कारण चुना, वह केवल लोगों की आँखों पर पट्टी बांधने के लिए था। यदि उसने थंडर एसेंस फलों को परिष्कृत नहीं किया होता तो उस समय गड़गड़ाहट और बिजली की शक्ति का उपयोग करना बहुत अप्रत्याशित प्रतीत होता। कोई भी व्यक्ति दूसरों के प्रति सतर्कता के बिना नहीं रह सकता। ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट वुड के इस तरह के खजाने को यहाँ तक कि टियर छह के विशेषज्ञ भी देखकर हिल जाएँगे। किसी को यह जानना होगा कि यह चीज़ विकसित हो सकती है। जब तक कोई धीरे धीरे अपनी सार ऊर्जा से पोषित होता है, तब तक टियर छह तक विकसित होना भी बस समय की बात है। ईश्वर जानता है कि अगर यूहुआन ने इस ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट वुड को देखा तो क्या उसके मन में कोई दुर्भावनापूर्ण मंशा जागृत होगी। इस समय मेहर के शरीर पर तेज की किरणें प्रकट हो गईं, उसका प्रभावशाली वेग अत्यंत भयावह लग रहा था। यह कोई गलत धारणा नहीं थी जो मिहिर ने बनाई थी। मूल चुंबकत्व आत्मा लकड़ी के आंतरिक प्रभाव से भिन्न थंडर एसेंस फल का प्रभाव बाहर की ओर प्रकट हुआ। मिहिर ने एक बार में एक हज़ार से अधिक थंडर एसेंस फल निगल लिए। यह भी कोई आश्चर्य नहीं था कि उसके पास इतनी शक्तिशाली आभा होगी। यूशिन काफ़ी देर तक स्तब्ध रह गया। वास्तव में ऐसे लोग थे जो थंडर एसेंस फलों को इस तरह परिष्कृत करते थे। यदि यह वह होती तो वह शक्तिशाली गड़गड़ाहट और बिजली की शक्ति से सीधे तौर पर मौत के मुँह में समा गई होती। बात सिर्फ़ इतनी थी कि मेहर के पास आधार के रूप में ओरिजिन मैग्नेटिज्म स्पिरिट वुड था और उसका भौतिक शरीर भी बेहद दुर्जेय था। तो ये थंडर एसेंस फल उसके लिए कुछ खास नहीं थे। अच्छा नहीं है। यंग लॉर्ड, हम क्रिम्सन वाटर नेदर स्कॉर्पियन कबीले और फ्लक्स गोल्ड रैट कबीले से घिरे हुए हैं। उन्होंने कहा कि हमें थंडर एसेंस फल सौंपने दीजिए। मेहर इस समय थंडर एसेंस फ्रूट्स को परिष्कृत कर रहा था, जब एक लोमड़ी कबीले का सदस्य हड़बड़ाता हुआ यूशिन के सामने आया। यूशिन की अभिव्यक्ति बदल गई और उसने कहा, इतनी जल्दी आ गई। जाओ, बाहर जाओ और पहले इन तोप चारे को साफ़ करो और मुख्य व्यक्ति को संभवतः बाहर आना होगा। यूशिन ने अपना सिर घुमाया और पाया कि मेहर पहले ही परिष्करण पूरा कर चुका है और उसके पीछे चल रहा है। मेहर यूशिन को साथ लाया और थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव से बाहर निकला और पाया कि लोगों का एक बड़ा समूह पहले से ही बाहर आ गया था, जिसने लोमड़ी कबीले को कसकर घेर लिया था। गुशी, गोल्डसन, तुम लोग वास्तव में मेरे लोमड़ी कबीले के क्षेत्र में जंगली कार्रवाई करने आए थे। क्या आप सचमुच मानते हैं कि हमें धमकाना आसान है? यूशिन ने सामने वाले दोनों से गुस्से में कहा। मेहर ने गुशी और गोल्डसन पर एक नापजोख भरी नज़र डाली और पाया कि उनकी ताकत वास्तव में एन जुआन से कमज़ोर नहीं थी। लेकिन बहुत स्पष्ट रूप से ये दो लोग केवल हमले का नेतृत्व करने के लिए यहाँ थे।
सच्चा प्रतिद्वंद्वी अभी सामने आना बाकी था। मेहर इस बात को लेकर उत्सुक था कि वुल्फ फैंग की ताकत कितनी शक्तिशाली थी, जो वास्तव में इस क्रिम्सन वाटर नेदर स्कॉर्पियन कबीले और फ्लक्स गोल्ड रैट कबीले को ऑर्डर करने में सक्षम थी। उस गुशी ने यूशिन पर एक नज़र डाली और ठंडी मुस्कान के साथ कहा, थंडर एसेंस फल इस तरह का स्वर्ग विरोधी खजाना है, क्या ऐसा हो सकता है कि आपका लोमड़ी कबीला बिना साझा किए जेब में डालना चाहता है? हमारा क्रिम्सन वाटर नेदर स्कॉर्पियन कबीला भी बहुत कुछ नहीं चाहता है। बस तीन हज़ार से काम चल जाएगा। गोल्डसन की आँखें कातर थीं, लेकिन उसने भयावह दृष्टि से कहा, जो देखता है उसका हिस्सा है। हमारा फ्लक्स गोल्ड रैट कबीला केवल तीन हज़ार थंडर एसेंस फल चाहता है। यूशिन बस हैंडल से उड़ने ही वाली थी कि तभी मिहिर आगे बढ़ा और शांत स्वर में बोला, जो लोग देखते हैं उनका भी हिस्सा है। क्या तुम लोगों ने इसे देखा? गोल्डसन रुकने में मदद नहीं कर सका। मिहिर के पीछे थंडर एसेंस फ्रूट ग्रोव पर नज़र डालने पर थंडर एसेंस रूट्स का कोई संकेत अभी भी कैसे था? बहुत स्पष्ट रूप से उन थंडर एसेंस फलों को लोमड़ी कबीले द्वारा लंबे समय से साफ़ काटा गया था। अरे, तुम वही मानव बव्वा हो जिसे लोमड़ी कबीले ने अपना लिया था। यूशिन, आपके लोमड़ी कबीले में वास्तव में ऐसी अविश्वसनीय हिम्मत है जो वास्तव में सार्वभौमिक निंदा का जोखिम उठाने और एक इंसान को लेने का साहस करती है। मिहिर की पहचान के संबंध में यूशिन को बहुत पहले से चिंता नहीं थी। उसने उदासीनता से कहा, मिस्टर ये के पास बेहद मज़बूत ड्रैगन रेस वंशावली है और वह हमारी दानव जाति के साथ एक परिवार है। आपके शब्दों का मतलब क्या है? बहुत हो गई बकवास। यह बव्वा जिस सार ऊर्जा का विकास करता है, वह असाधारण रूप से शुद्ध है। यदि वह मनुष्य नहीं है तो क्या वह राक्षस जाति का हो सकता है? गुशी ने तिरस्कारपूर्वक कहा, हम यह सच है कि मिस्टर ये जिस सार ऊर्जा का विकास करते हैं, वह अत्यंत शुद्ध है। लेकिन उसके शरीर में ड्रैगन का खून और भी शुद्ध है। क्या एन जुआन ने आप लोगों को नहीं बताया कि मिस्टर ये के ड्रैगन दबाव के कारण उसने लगभग घुटने टेक दिए थे? यूशिन ने जरा भी झुके बिना कहा। जब गुजी और गोल्डसन दोनों ने सुना तो वे अंदर ही अंदर अचंभित रह गए। वे केवल यह जानते थे कि लोमड़ी कबीले ने एक मानव लड़के को गोद लिया है और वास्तव में यह नहीं पता था कि मिहिर की ड्रैगन जाति की वंशावली वास्तव में इतनी शक्तिशाली थी। उनमें से किसी की तुलना में जुआन की ताकत कमज़ोर नहीं थी और वह वास्तव में मिहिर के ड्रैगन दबाव को सहन नहीं कर सका। इस बव्वा के शरीर पर रक्तरेखा कितनी शुद्ध होनी चाहिए? हम शेखी बघारते हुए आपको एक मसौदा भी तैयार करना होगा। एक छोटा सा इंसान संभवतः इतनी शुद्ध ड्रैगन प्रजाति की वंशावली का अधिकारी कैसे हो सकता है? यूशिन, तुम बहुत भोले हो। आपको नहीं लगता कि आप हमें केवल कुछ शब्दों से डरा सकते हैं, है ना? गोल्डसन ने ठंडे उपहास के साथ कहा। ज़ाहिर तौर पर गोल्डसन को विश्वास नहीं था कि मिहिर के पास ऐसी शुद्ध ड्रैगन नस्ल की वंशावली हो सकती है। यह कैसे संभव हुआ? मिहिर के बारे में भूल जाइए, यहाँ तक कि पूरे देव निषिद्ध दानव क्षेत्र में भी ऐसे शुद्ध ड्रैगन नस्ल वंश वाला कोई नहीं था। मिहिर ने गोल्डसन और गुशी की ओर देखा। उसने हल्की सी खर्राटे लेते हुए तिरस्कारपूर्वक कहा, दो मूर्ख। गुशी और गोल्डसन दोनों के चेहरे बदल गए। उनकी आँखें तेज हो गईं और उन्होंने संवेद स्वर में कहा, लड़के, क्या तुम मौत से इश्क कर रहे हो? मौत को दावत देने वाले तुम लोग हो।
जैसे ही उसने यह कहा, मिहिर की ड्रैगन शक्ति पूरी तरह से मुक्त हो गई। उसके शरीर पर प्रभावशाली गति चरम पर पहुंच गई। गुशी और गोल्डसन की अभिव्यक्ति में भारी बदलाव आया। केवल इस समय ही उन्हें पता चला कि यूशिन के पहले के शब्द किसी भी पहलू में अतिरंजित नहीं थे। इस मिहिर की ड्रैगन रेस रक्तरेखा बहुत कठिन थी। उनकी दृष्टि में वर्तमान मिहिर एक ऊंचे दिव्य देवता के समान थे, जबकि वे स्वयं दो चींटियां थीं। एन जुआन के समान गुशी और गोल्डसन के शरीर में राक्षसी सार बेचैन और अस्थिर हो गया। समर्पण करने की उस प्रकार की इच्छा अनियंत्रित रूप से उभर आई, जबकि उनके पीछे के सभी कबीले के लोग एक एक करके घुटने टेक रहे थे, मानो किसी संप्रभु को सम्मान दे रहे हों। दो मूर्ख लोगों द्वारा तोप के चारे के रूप में शोषण किया जा रहा है और वे अभी भी बच्चों की तरह हंसमुख हैं। थंडर एसेंस फल यही हैं। यदि आप में क्षमता है तो आएं और उन्हें स्वयं ले लें, मिहिर ने ठंडे स्वर में कहा। हर बार जब मिहिर एक छोटी सीमा को तोड़ता था तो उसके शरीर के भीतर ड्रैगन का खून और भी अधिक उत्तेजित हो जाता था। उसके शरीर पर ड्रैगन जाति का दबाव और भी अधिक होगा। ड्रैगन का दबाव जो उसने अब छोड़ा वह एन जुआन ने उस समय जो महसूस किया था उससे भी अधिक मजबूत था। गुझी और गोल्डसन ने मिहिर के ड्रैगन दबाव का विरोध करने की पूरी कोशिश की। उनके चेहरों पर जटिल भाव उभर आए। उन्हें पता चला कि मिहिर ने जो कहा वह बिल्कुल भी गलत नहीं था। उन्हें कुछ भी पता नहीं चला और वे दौड़ते हुए लोमड़ी कबीले के पास शोर मचाने आए। उन्होंने मूल रूप से सोचा था कि लोमड़ी कबीला सिर्फ एक नरम खुरमा था और उनके दो कुलों की साझेदारी के तहत लोमड़ी कबीले को निश्चित रूप से बहुत नुकसान होगा। अंत में यहां पहुंचने के बाद ही उन्हें पता चला कि यह मानव बव्वा वास्तव में इतना शक्तिशाली था। एन जुआन उस पंख को निश्चित रूप से मिहिर के हाथों भारी नुकसान उठाना पड़ा। अन्यथा वह थंडर एसेंस फ्रूट्स के बारे में समाचार प्रकट करने में इतना अच्छा क्यों लगेगा। गुशी और गोल्डसन की आंतें पछतावे से हरी हो गईं। अभी भी मेरे लिए प्रयास नहीं कर रहे, मिहिर ने घूर कर देखा और तपाक से कहा, अरे कैसा अहंकारपूर्ण स्वर है। भले ही आपके पास ड्रैगन रेस वंशावली हो, आप महज एक टियर चार कचरा हैं, बस इतना ही। हीरो बनना इतना आसान नहीं है। तभी अचानक एक आवाज सुनाई दी। ठीक एड़ी पर एक आकृति अविश्वसनीय गति से मिहिर की ओर बढ़ी। आह, मिस्टर ये, सावधान रहें। यूशिन ने अभी अभी उसे चेतावनी देने के लिए चिल्लाना समाप्त किया था, लेकिन मिहिर के सामने वह आंकड़ा बहुत पहले आ गया था। टकराना, टकराना, टकराना। पलक झपकते ही वह आकृति बिजली की तरह मिहिर के साथ कई दर्जन चालें चल चुकी थी। जब तक सभी को होश आया तब तक मिहिर और वह आकृति अलग हो चुके थे। इस तरह के आदान प्रदान से लोगों की सांसें फूलने लगीं। अब तक सभी ने अंतः स्पष्ट रूप से देख लिया कि आने वाला कौन था। जब लोमड़ी कबीले ने आगमन देखा तो उनके चेहरे काफी बदल गए, खासकर यूशिन के। यह व्यक्ति वुल्फ फैंग था जिसने उसे लगभग मार डाला था। यह आदमी पूरे एज्योर पर्वतीय क्षेत्र की जूनियर पीढ़ी में सबसे मजबूत व्यक्ति था। वहां खड़े होकर एक जबरदस्त आभा बाहर निकल रही थी। हर किसी की चकित नजरों के नीचे उसकी आभा वास्तव में मिहिर के ड्रैगन दबाव का समान रूप से मुकाबला कर सकती थी। दरअसल वुल्फ फैंग अभी भी पहले जैसा ही शक्तिशाली था। मैं इस कूड़ेदान को नीचे भी नहीं ले जा सकता। ऐसा लगता है कि तुम, यह मूर्ख भेड़िया, एक कूड़े के अलावा और कुछ नहीं हो, मिहिर ने विपरीत दिशा में वुल्फ फैंग की ओर देखा और शांत भाव से कहा।